ओके, सो हमारा टारगेट जो होने वाला है भैया नब्बे परसेंट का टारगेट हम लोग लेकर चल रहे हैं स्टार्टिंग से ही, ठीक है। एक बार आप लोग सभी माइक ऑफ कर लीजिए, सभी लोग अपने अपने माइक ऑफ कर लीजिए। ओके, सो नब्बे परसेंट का हम लोग टारगेट लेके चलेंगे अगले पाँच दिन में, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा होगा क्या नब्बे परसेंट पाँच दिन में ऐसा कुछ होता है क्या? होता है, एमपी बोर्ड में ऐसा होता है। देखिए हमारा क्या प्लान रहने वाला है, सबसे पहले मतलब आज से ही हम लोग सबसे पहले चार चार नंबर के जो क्वेश्चंस होंगे उनको हम लोग फिनिश करेंगे। कंप्लीट स्मार्ट वर्क करेंगे, हार्ड वर्क भी करेंगे, लेकिन स्मार्ट वर्क बहुत जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। सो ये सब कुछ चलने वाला है, पहले चार नंबर फिर तीन नंबर। हाँ, ऐसा हो सकता है कि चार नंबर के साथ साथ कुछ टॉपिक ऐसे हों जहां पर दो नंबर के तीन नंबर के क्वेश्चंस आ रहे हैं तो साथ में उनको भी ले लेंगे। ऐसा कोई नियम नहीं है हमारा कि हम चार नंबर का लेके बैठे हैं तो चार नंबर ही करेंगे, ठीक है। ओके, सो हम लोग मेजरली फोकस करेंगे चार नंबर पे आज की क्लास में। ओके, सो ये जो आप लोग ब्लूप्रिंट देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन के सामने, ये है भैया जो मॉडल पेपर अभी आया था ना उसकी ब्लूप्रिंट है ये, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको जो मेन एग्जाम है वहां पर यही ब्लूप्रिंट देखने को मिले, क्योंकि एमपी बोर्ड ने इस बार क्या हुआ है, ब्लूप्रिंट को पूरी क्लियर क्लियरली मेंशन नहीं किया है, मतलब इस तरीके से उन्होंने दी नहीं है हमको, हमको सिर्फ यूनिट वाइज ब्लूप्रिंट दी है। Okay, so most expected blueprint जो है वो यही है, ठीक है। और एक बात और आपको बताएंगे, लेकिन वो आपको आगे बताएंगे, ठीक है। तो अभी आप लोग इतना समझ लीजिए कि ये जो ब्लूप्रिंट है भैया, इसी को आपको फॉलो करके चलना है। चलिए तो अब हम लोग करते हैं स्टार्ट। कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग अभी पूछ लीजिए, एक बार पूछ ही लीजिए आप लोग क्वेश्चंस अपने अपने, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास को। चलिए, नो क्वेश्चंस।
सर ये अपनी परीक्षा बोध में भी है ना ये ब्लूप्रिंट?
परीक्षा बोध में नहीं है, परीक्षा बोध में डायरेक्ट दे रखी है उन्होंने कि भैया इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, चार और दो छः, छः नंबर का आएगा। ये नहीं बताया कि कितने कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, एक नंबर के कितने क्वेश्चंस आएंगे, दो के कितने आएंगे, ये मेंशन नहीं है परीक्षा बोध में।
जी सर, तो इसका सर इसका स्क्रीनशॉट ले लें?
ये तो हमने टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड कर दी है, आप चाहो तो ले लो, बाकी ये जो रहेगी इसको एक बार और प्रोवाइड कर देंगे आपको।
जी सर।
ओके, अभी अपना जो ग्रुप है उसमें प्रोवाइड कर देंगे।
जी सर।
हाँ तो भैया लोग सभी यहाँ पर ध्यान देंगे।
सर सर परीक्षा अध्ययन में से कितने परसेंट पेपर आता है?
हाँ बोलो। परीक्षा अध्ययन से तो आता तो नब्बे परसेंट है, बट प्रॉब्लम आपके साथ ये है कि समय हमारे पास इतना बचा नहीं है कि हम लोग परीक्षा बहुत पूरी लगा लें। इससे अच्छा है कि जो हम लोग करवाने वाले हैं उसको कर लो, इतने में आपका सब कुछ हो जाएगा। ठीक है? ये जो क्वेश्चंस हैं इनको हम लोग बाद में लेंगे, अभी हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आप लोग सभी अपने अपने माइक एक बार और ऑफ कर लीजिए।
जी सर।
सभी लोग कॉपी पेन लेकर बैठे हैं, कॉपी पेन लेकर सभी को बैठना है, ठीक है। क्योंकि अगर आप लोग कॉपी और पेन लेकर नहीं बैठोगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा क्लास का। सिर्फ एक रिक्वेस्ट आपसे कर ले कर रहे हैं कि कॉपी और पेन लेकर आप लोग सभी बैठ जाओ। आप अभी दो घंटे बाद जब उठोगे तो आप लोग देखोगे कि आपने कितना कुछ कर लिया है, ठीक है। बस कॉपी और पेन लेकर आप लोग सभी बैठ जाना।
चलिए, चलो भैया, तो आप सभी ने हमारी बात सुन ली होगी, कॉपी और पेन लेकर आप लोग सभी बैठे होंगे। ओके, सो देखिए, आप सभी से एक स्ट्रेटजी शेयर करना चाहते हैं जो कि पिछले साल बहुत सारे बच्चों को काम आई थी, बहुत सारे बच्चों को। सभी बच्चे ध्यान नहीं देते हैं इस चीज़ के ऊपर, जब भी वो अच्छा स्कोर नहीं कर पाते। आपको क्या करना है, ये जो आप लोग पेज देख रहे हो 45 पेज की ये पीडीएफ है, इस तरीके से आपको क्या करना है, अपनी जो कॉपी है, या तो आप लोग एक नई कॉपी ले लीजिए दस रुपये वाली जितनी भी आपको लेनी है वैसी, या फिर आप लोग अपनी जो कॉपी है, रफ कॉपी वगैरह जो भी है, उसी में पेजेस को फोल्ड करके एक नया सेक्शन बना लो, ताकि आपका एक सेक्शन अलग ही रहेगा फिजिक्स का। हम लोग क्या करेंगे, ये जो आप लोग क्वेश्चंस देख देख पा रहे होंगे एक पेज के अंदर, ये दस नंबर के क्वेश्चंस थे पिछले बार, ये पांच नंबर का और ये पांच नंबर का, इसको बोलते हैं शॉर्ट नोट्स, इनको बोलते हैं शॉर्ट नोट्स। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम लोग वो वो चीजें लिखते हैं जो कि आपको एग्जाम में ये वर्ड्स लिख के ही आने हैं। अगर आप लोग पांच नंबर चाहते हो, मतलब अब तो चार नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, अगर आप लोग चार नंबर चाहते हो तो आपको ये चीजें तो मेंशन करनी ही करनी है। तो इसको बोलते हैं शॉर्ट नोट्स। तो आपको शॉर्ट नोट्स बनाते चलने साथ में, ओके, आपको पूरा गाइड करेंगे किस तरीके से बनाना है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये रहता है कि जब आप लोग एग्जाम से एक दिन पहले जाओगे और आप अगर दो घंटे भी दो घंटे भी निकाल के इनको देख लिया आपने, तो आपका पूरा फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट पूरा फिजिक्स। और लास्ट ईयर इन शॉर्ट नोट से 80% तो यहीं से आ गया था, पैंतालीस जो पैंतालीस पेज की जो पीडीएफ है, यहाँ से 80% फंस गया था लास्ट ईयर। विद सॉल्यूशन दे रहे हैं आपको, विद सॉल्यूशन। तो ये चीज है। तो आप लोग सभी शॉर्ट नोट्स बनाते चलना। शॉर्ट नोट्स में वो चीज लिखते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है किसी भी टॉपिक के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं भैया, बहुत बात कर ली हमने, है ना। अब सभी लोग माइक ऑफ करेंगे, आप सभी लोग माइक ऑफ करेंगे। सो देखिए, हमने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो प्रोवाइड कर दिए हैं, ठीक है, बाकी पीडीएफ भी हम लोग आज प्रोवाइड कर देंगे आप लोगों को। तो आपको क्या करना है भैया, बस देखते जाना है और कॉपी पेन, पेन पे कॉपी, मतलब कॉपी के ऊपर पेन चलाते जाना है। बस इतना सा काम आपको करना है, जो हम आप, आपको बताएं वो करते जाना, सब कुछ करो हो जाएगा आपका। देखिए, तो आपने ब्लूप्रिंट ये रही हमारे सामने, ईएमआई जो चैप्टर है हमारा, ईएमआई मतलब जो यूनिट नंबर फोर है, ईएमआई एंड एसी दोनों को मिला के चार नंबर का एक क्वेश्चन पक्का यहाँ से आएगा। 2023 में भी आया था, 2022 में भी आया था। मतलब ईएमआई और एसी तो ऐसा चैप्टर है जहां से चार नंबर का आएगा ही आएगा, कुछ भी कर लो आएगा ही आएगा। और इसमें से भी दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे हैं यार कि जो कि हर साल रिपीट हो, हर साल रिपीट हो रहे हैं। चलो तो वहीं से स्टार्ट करते हैं, है ना। तो पहला जो हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो आता है एसी डायनेमो का। एसी डायनेमो यहीं से हम लोग उठाने वाले हैं, ठीक है, यहीं से उठाने वाले हैं। चलिए तो एसी डायनेमो लगा लेते हैं।
एसी डायनेमो, एसी डायनेमो से हम लोग स्टार्ट करेंगे। अच्छा, ऐसे लोग जो कि इस वीडियो को रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं, तो अगर आप लोग चाहें तो लास्ट में चले जाना, मतलब ये जो वीडियो देख रहे हैं आप लोग, इसमें सबसे लास्ट में चले जाना, वहां पर हमने टॉपिक बता रखे हैं कि ये ये टॉपिक इस वीडियो में कवर करें हमने, ठीक है। तो ये रहेगा। बाकी हमारा टारगेट इस वीडियो का ये है कि हम लोग आ, एस, ये जो हमारा चैप्टर है एसी वाला, इसको कंप्लीट, इस, इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं चार नंबर के लिए वो कंप्लीट कर लेंगे। सेमीकंडक्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लेंगे, और एक चैप्टर हमारा होता है वेव ऑप्टिक्स, उसके भी क्वेश्चंस ले लेंगे। तो ये हमारा टारगेट है, लेकिन देखते हैं कितना हो पाता है आज की क्लास में, बाकी फिर कंटिन्यू करेंगे उसको, ठीक है। चलो, बिल्कुल हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो चीज़ें ईजी है उनके ऊपर तो बिल्कुल नहीं करेंगे। अच्छा है, तो ये तो हमने पीडीएफ खोल ली, एक काम करते हैं आपको दिखाते हैं डायरेक्ट इसका वीडियो एक आप देख लीजिए छोटा सा, इसके बाद आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा सब कुछ। तो हमारे पास फिजिक्स का सेक्शन है, यहाँ पर हमारे पास चैप्टर नंबर सेवन है एसी डायनेमो, ये लगा लेते हैं आप लोगों के लिए। देखिए ये जो डायनेमो का क्वेश्चन है ये पाँच चार नंबर में आता है, पिछले साल चार नंबर में आया करता था। क्वेश्चन पहले, क्वेश्चन पे आप तो पहले पहले क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या जाता है। Explain the working of AC dynamo on the basis of the following point. आपको डायग्राम बनाना होता है, कंस्ट्रक्शन लिखनी होती है, प्रिंसिपल लिखना होता है, वर्किंग लिखनी होती है, यूजेस लिखनी होते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सब कुछ लिखना है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन में आपसे या तो या तो आपसे कुछ तीन चीजें पूछेगा कि डायग्राम बना दो, कंस्ट्रक्शन बता दो, प्रिंसिपल बता दो, या फिर डायग्राम बता दो, कंस्ट्रक्शन बता दो, या वर्किंग बता दो। मतलब तीन कोई से पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट, डायग्राम, कंस्ट्रक्शन, प्रिंसिपल और हो सकता है वर्किंग। स्टार्टिंग के जो तीन पॉइंट है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। डायग्राम के आपको दो नंबर मिलेंगे, डायरेक्ट दो नंबर। चलो, तो हमने स्ट्रेटेजी शेयर कर ली कि इसको कैसे तोड़ना है हमें, इस ये वाले क्वेश्चन को। आप लोग ये वीडियो देखो जरा, ऐसे डायनेमो क्या होता है, किस तरीके से काम करता है, फिर आपको समझाते हैं। देखिए ये है हमारे पास मैग्नेट, ठीक है। मैग्नेट को हम लोग क्या कर रहे हैं, रिलेटिव मोशन करवा रहे हैं, रिलेटिव मोशन करवा रहे हैं, मतलब चला रहे हैं आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, इस तरीके से हम लोग मैग्नेट को चला रहे हैं। आप लोगों ने एक चीज गौर करी, जरा यहां पर देखना फिर से एक बार और, कि जैसे ही हम लोग मैग्नेट को चला रहे थे, जैसे ही मैग्नेट को चला रहे थे, तो ये जो हमारा गैल्वेनोमीटर है ये क्या कर रहा है, डिफ्लेक्ट हो रहा है। क्या हो रहा है, डिफ्लेक्ट हो रहा है, इसको बोलते हैं डिफ्लेक्शन, ठीक है। तो डिफ्लेक्ट होने का मतलब क्या हुआ भैया, कि यहां पे बन रहा है करंट, क्योंकि करंट बनेगा तभी तो यहाँ पे कुछ शो होगा। तो इसका मतलब है यहाँ पे हुआ जादू। आपने क्या किया, आपने लिया मैग्नेट, मैग्नेट को चलाया और हो गया जादू, आपको मिल गया करंट। तो यही फंडा है किसका, हमारे एसी डायनेमो का। मतलब क्या करता है ये, सुनना सभी ध्यान से, ये करता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट। क्या बोला मैंने? मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट, बस खत्म कहानी, ठीक है। अब देखो आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख लो जरा एक बार, काम तो समझ में आ गया भैया काम क्या कर रहा है। अब आप लोग ये देखो कि इसमें होता क्या क्या है, सबके नाम क्या क्या हैं, जो कि आपको एक नंबर दे देगा। यहां से आप लोग देखेंगे थोड़ा सा, ये देखिए,
सर स्क्रीन में सिर्फ ब्लू वाला डायग्राम दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है।
भैया तो दिख नहीं रहा है।
अच्छा वीडियो नहीं दिख रहा है आप लोगों को?
नहीं हो रहा। Yes sir.
No sir.
वो तो जब से दिखा रहे हैं कुछ भी नहीं दिख रहा है।
अच्छा आपने बोला नहीं हमसे, चलो ठीक है, तो
जी सर, जब भी दिखा ना मैग्नेट का डायग्राम भी नहीं दिखा, आपने बताया था ना अभी।
अच्छा अच्छा चलो एक बार और दिखा देते हैं आपको, ऐसा बोलना चाहिए आपको, चलो कोई बात नहीं, अभी दिखा देते हैं एक बार और।
In this.
अभी आपको कुछ दिख रहा है क्या स्क्रीन पे?
नहीं सर, बस वही डायग्राम दिख रहा है।
एसी जनरेटर दिख रहा है बस।
एसी जनरेटर का डायग्राम दिख रहा है।
अच्छा वो हो गया, वो प्रॉब्लम हो गई, समझ में आ गया हमको कि हमने सिर्फ स्क्रीन वही शेयर करी हुई है। अब दिख जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, हम स्क्रीन पूरी शेयर कर देते हैं आप लोगों के पास। अभी तो आपके पास स्क्रीन नहीं दिखेगी, हम लोग शेयर कर रहे हैं, थोड़ा सा वेट कर लेना।
Yes sir.
चलो तो अब आपको स्क्रीन हमारी दिख रही होगी और अब आपको दिख जाएगा वीडियो। दिख रहा है आप सबको?
यस सर दिख रहा है।
देखना, ध्यान से देखना। हम ये बोल रहे थे कि ये जो है हमारे पास मैग्नेट, यहां से देखिए आप लोग, इस तरीके से हमारे पास होता है भैया गेल, हम अपना एसी डायनेमो। एसी डायनेमो में क्या क्या होते हैं, ये कुछ इस प्रकार का इसका कंस्ट्रक्शन होता है जो कि आपको लिखना रहेगा। उससे पहले आप लोग ये समझो कि ये चीज क्या है, एसी डायनेमो चीज क्या है। तो उसको समझने के लिए हमने ये वीडियो लगाया आप लोगों के लिए। आप लोग देख पा रहे होंगे, आ, यहां से होगा शायद ये वीडियो स्टार्ट। ये देखिए यहां से हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारे पास आ, मैग्नेट है, मैग्नेट को आ, यहां से आगे पीछे करेंगे। आगे पीछे करने से क्या होगा, यहां पर जो गैल्वेनोमीटर है इसकी जो नीडल है, इसकी जो सुई है, ये क्या होगी, डिफ्लेक्ट होगी। क्या होगी, डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, या इससे ये समझ में आता है हमें कि अगर हम लोग मैकेनिकल काम करेंगे, मतलब मैकेनिक, मैकेनिक बन जाएंगे एक तरीके से, तो भैया हमें क्या मिलेगा, हमें पैसे नहीं मिलेंगे मैकेनिक बनने पे, हमें मिलेगा करंट। कौन सा वाला, एसी करंट। दो प्रकार के करंट होते हैं, एसी और डीसी, हमको मिलेगा एसी। तो ये है भैया काम एसी डायनेमो का, कि आपको मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट किस में कर देता है, ये मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। ये काम होता है हमारे इसका। अब कंस्ट्रक्शन में क्या क्या चाहिए हमको वो देख लो भैया, ताकि आपको एक नंबर और मिल जाएगा कंस्ट्रक्शन का। ध्यान से सुनना, सबसे पहले क्या आएगा, आर्मेचर। आर्मेचर क्या होता है, इसको बोलते हैं आर्मेचर। आपको डायग्राम भी बताएंगे किस तरीके से आपको डायग्राम बनाना है, लेकिन पहले आप लोग ये देखो, ठीक है, ये होता है हमारे पास आर्मेचर। आप लोग जरा देखिए, यहाँ पर एक स्टूडेंट का हमारे पास मैसेज आ रहा है, उनके पास शायद लिंक नहीं आई है, तो एक बार और सेंड कर देते हैं उन्हें।
आप लोग इस डायग्राम को देखेंगे, मतलब इस वीडियो को देखेंगे तो आप सभी को समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि क्या हो रहा है, ठीक है। नाम देखते जाइए आप लोग साथ साथ, क्या क्या नाम लिखे हुए हैं, क्योंकि नाम काम के हैं, आपको नाम लिखने पड़ेंगे वहां पे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे। सबसे पहले आपने क्या देखा? सबसे पहले आपने देखा भैया आर्मेचर। क्या होता है आर्मेचर? एक रेक्टेंगल शीट होती है ना, उसी को बोलते हैं आर्मेचर, ठीक है। आर्मेचर क्या क्या नाम दिया है इसका हमने? एबीसीडी, ठीक है, एबीसीडी। इसके बाद भैया ये चीज क्या है? इनको बोलते हैं स्लिप रिंग्स। क्या बोलते हैं? स्लिप रिंग। यहाँ पे स्लिप हो रही है ना ये, तो स्लिप रिंग, ठीक है, स्लिप रिंग। अब ये जो दिख रहे हैं आपको ये और यहाँ पे ये, इनको बोलते हैं ब्रश। क्या बोलते हैं इन्हें? ब्रश। कौन से ब्रश? अपने वाले ब्रश नहीं होते दांत साफ करने के, ये होते हैं कार्बन ब्रश, कार्बन ब्रश, ठीक है, कार्बन ब्रश। चलिए देख लीजिए एक बार और। तो यहां से क्या होगा, यहां से करंट यहां पे आता जाएगा, सिर्फ इतना समझो आप लोग सभी, ठीक है। ये देख लीजिए, तो ये रहेगा, बाकी यहाँ पे हो रहा है डिफ्लेक्शन। आ गया समझ में सभी को? ये था कंस्ट्रक्शन। अब आप लोग आ जाओ डायरेक्ट क्वेश्चन पर, ताकि आपका कॉन्सेप्ट तो क्लियर हमने करवा ही दिया है। अब आप लोग डायग्राम को देख लो किस तरीके से बनाना है। ओके, सो आपका डायग्राम चलेगा कुछ इस प्रकार से। सबसे पहले तो यहाँ पे नॉर्थ, यहाँ पे साउथ मेंशन कर देना, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से लाइन बना देना, ठीक है, इस तरीके से लाइन बना देना। बीच में आप लोग क्या बनाओगे, अपना आर्मेचर बनाओगे। क्या बनाओगे? Armature, A B C D, A B C D, ठीक है, इस तरीके से नाम दे देना। यहाँ पे आप लोग इसी स्लिप रिंग बनाओगे गोल गोल करके, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ब्रश बना देना इस तरीके से। अब भैया इनको कनेक्ट कहाँ से कर देना, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना देना, इनको कनेक्ट कर देना, ठीक है। यहाँ पे आपको ये जो दो पॉइंट दिख रहे हैं पी और क्यू, इसको बोलते हैं आउटपुट पॉइंट्स। क्या बोलते हैं? Output points. तो ये जो पॉइंट्स है यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका करंट। आई बात समझ में? आपको कितने डायग्राम बनाने हैं? आपको दो डायग्राम बनाने हैं, एक ये डायग्राम, एक ये डायग्राम। दोनों में अंतर क्या है भैया? दोनों में अंतर ये है कि ये जो है ये अभी रोटेट नहीं हुआ है, इसको हमने थोड़ा सा रोटेट कर दिया, तो क्या होगा, ए जो रहेगा वो डी की जगह पे चला जाएगा, बी जो रहेगा वो सी की जगह पे चला जाएगा, ठीक है। इसको बोलते हैं रोटेशन। अब यहाँ पे जो एरो है ये ऊपर की तरफ है, ए से बी जा रहे हैं, यहाँ पे कहाँ से जा रहे हैं, सी से डी जा रहे हैं, ठीक है। इसको आप लोगों को उल्टा उल्टा कर देना है, मतलब होगा सीधा ये, यहाँ पर आपको सिर्फ ये देखना रहेगा कि यहाँ पे इस तरीके का एरो आएगा, यहाँ पे इस तरीके का आएगा, ए से बी ही जाएगा और सी से डी ही जाएगा। लेकिन अगर आप लोग ऐसे देखोगे, डायरेक्ट कंपेयर करोगे, तो आपको ये इसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये उल्टा दिखाई देगा। आई बात समझ में? तो भैया इतना करने पे आपको मिलेंगे दो नंबर। अगर आपको तीन नंबर चाहिए तो आपको लिखना पड़ेगा ये सब कुछ कि एनएस को बोलते हैं फील्ड मैग्नेट, एबीसीडी को बोलते हैं आर्मेचर, एस वन एस टू को बोलते हैं slip ring, B one B two को बोलते हैं कार्बन ब्रश, पी क्यू को बोलते हैं एक्सटर्नल सर्किट, एक्सटर्नल सर्किट। अब आपका क्वेश्चन ये होगा कि ये तो पांच लाइन हुई, पांच लाइन लिख देंगे तो क्या हमको एक नंबर मिल जाएगा? तो ऐसा नहीं है, आपको पूरा व्यवस्थित तरीके से लिखना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा सबसे पहले फील्ड मैग्नेट लिखना, आर्मेचर लिखना, स्लिप रिंग लिखना, कार्बन ब्रश। अब आपको थ्योरी तो बहुत सारी दिख रही होगी, इतना कुछ करने की आपको जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी। आपको क्या करना है, एक एक लाइन लिख देना कि भैया in a small dynamo it is stable, ये मत लिखना, आप लोग डायरेक्ट बोल देना कि जो एन एस है, N S is our field magnet, okay, N S is our bar magnet या फील्ड मैग्नेट, ऐसा लिख देना। Armature ABCD is our rectangle, rectangular armature. Slip ring क्या होती है भैया, तो आप लोगों को बता देना कि there are two slip rings. ऐसी बिल्कुल जो हमारी जो इंग्लिश होती है आपको वो इंग्लिश यूज करनी है, बिल्कुल बेसिक इंग्लिश, ठीक है, तब भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। हमको यहाँ पे चार नंबर का कोई ऐसे लिखने नहीं आए, हमको एक नंबर चाहिए तो एक नंबर में इतना बहुत होता है। हमने तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ लिख दी है ताकि आपको समझने में आसानी हो, बट अभी हमारे पास समय कम है तो आप लोग समझ गए होंगे, ये चीज़ है आपको लिए। कार्बन ब्रश समझ में आ गया, कार्बन ब्रश कैसे लिखना है, बोल देना कि हमारे पास दो कार्बन ब्रश होते हैं जो किससे लगे हुए होते हैं, स्लिप रिंग से लगे हुए होते हैं। अब भैया बात आती है कि तीन नंबर हो गए, अब लास्ट नंबर कैसे लाएं। लास्ट नंबर लाने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा एक क्वेश्चन। उससे पहले आप लोग ईजी लैंग्वेज में अगर समझना चाहो तो आप लोग ये लिख देना प्रिंसिपल में कि भैया जो हमारा ये जो आ, ए, जो हमारा डायनेमो है ये काम किसके ऊपर करता है, ये करता है प्रिंसिपल, एक प्रिंसिपल होता है इसका जो कि है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। एसी जनरेटर या फिर dynamo is based on the phenomena of electromagnetic induction. जो हमारे चैप्टर का नाम है ना वही छाप के आ जाना बस, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है। मतलब यूनिट का जो नाम है वो होता है ईएमआई और एसी। तो ईएमआई मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अगर आपसे पूछ ले, जैसे कि अगर आप इतना भी लिख के आओगे ना तब भी काम हो जाएगा, इतना लिख के आओगे ना तब भी काम हो जाएगा। बट मान लो अगर दो नंबर में कोई क्वेश्चन आता है कि भैया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है, तब आपको ये चीजें लिखनी है यहां से लेके यहां तक, ठीक है। बाकी अगर आप इतना भी लिख के आओगे तो सफिशियंट है। आई बात समझ में? आप सुन लो एक बार और। होता क्या है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ये दो नंबर में क्वेश्चन आ जाता है कभी-कभी। तो आपको क्या बताना है कि whenever amount of magnetic flux associated with the coil change and induced EMF generate in the coil, it last as long as the change in magnetic flux, the direction of induced current is given by the Fleming's right hand rule. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि जब भी, व्हेनेवर मतलब जब भी, किसमें चेंज आता है भैया, मैग्नेटिक फ्लक्स में। मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आएगा तो क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स में अगर चेंज आएगा ना तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास करंट बनेगा, और करंट बनेगा या फिर इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। क्या जनरेट होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ। कहाँ पे जनरेट होगा भैया, तो क्या बोलोगे, कोइल्स में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। आई बात समझ में? इस तरीके से आपको बताना है। अब भैया जनरेट तो हो गया, कब तक रहेगा, कितने साल तक रहेगा, तो साल वाल तक नहीं रहेगा, जब तक आप लोग चेंज करते जाओगे तब तक रहेगा। जैसे ही चेंज करना बंद किया वैसे ही करंट हमारा रुक जाएगा, फिर नहीं बनेगा। आ गई समझ में? तो ये था आपके लिए पांच नंबर का, चार नंबर का क्वेश्चन, वेरी सॉरी।
तो आप लोग सभी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको आपको नोट करना है, ओके, इसको बनाना है, शॉर्ट में लिखना है आपको। ये जो चीजें हैं, चार चीजें, ये शॉर्ट में लिखना है, प्रिंसिपल को लिख लेना ईएमआई, ईएमआई प्रिंसिपल लिख लेना, जितना शॉर्ट में हो सके।
सर इसकी पीडीएफ नहीं मिलेगी?
पीडीएफ हमने प्रोवाइड कर दी है, हमारे आ, जो टेलीग्राम ग्रुप हमने बनाया है वहां पे हमने प्रोवाइड कर रखी है, तो वहां से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। जितनी भी पीडीएफ आप लोग देखोगे ये हम लोग प्रोवाइड कर देंगे आपको, उसकी चिंता मत करो। बाकी आप लोग बनाना जरूर इसको, आप लोग इसको बनाना जरूर, ये बोलना चाह रहे हैं।
जी सर।
तो बहुत ईजी क्वेश्चन था ये, पांच नंबर चार नंबर आपको देके जाता है।
सर सर ये सब अभी नोट नोट करते हुए चलना है क्या?
देखो अभी हमारे पास थोड़ा सा टाइम कम है, जो चीज़ें नोट करवाने की होगी वो करवा देंगे। अब इसमें नोट करने लायक ऐसी चीज़ें नहीं हैं, तो आप लोग थोड़ा सा चाहो तो एक काम करो, थोड़ा सा पेज छोड़ दो आप लोग, एक पेज या फिर आधा पेज छोड़ दो, उसको बाद उसमें नोट कर लेना। लेकिन अभी हम लोग दूसरे क्वेश्चन कर लेते हैं, जो चीज़ें हम नोट करवाने की होगी आपको करवा देंगे। अभी इसको नोट करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपने पेजेस छोड़ सकते हो आराम से, जैसे ही क्लास फिनिश हो जाए उसके बाद आप लोग इन्हें लिख लेना, ओके।
सर इन क्वेश्चंस के लिए सर अलग कॉपी बना लूं?
हाँ बोलो, बना लो बना लो, बहुत अच्छी बात है।
ठीक है सर।
चलो एक क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। अब आपका क्वेश्चन ये होगा कि एक क्वेश्चन ही आएगा क्या यहाँ से, मतलब यही क्वेश्चन आएगा, कंफर्म है क्या हंड्रेड परसेंट? तो ऐसा तो नहीं है, तो हमें और क्वेश्चन करने पड़ेंगे। चलो भैया करते हैं। देखो ऐसे नोट्स बनते हैं यहाँ पे इस तरीके से, ये ये भी प्रोवाइड कर देंगे आपको, ये भी प्रोवाइड कर देंगे। ये देखो इस तरीके से बनाना है नोट्स आप। इस ये आदिति की कॉपी है, मतलब लास्ट ईयर एक लड़की थी उसने ज्वाइन करी थी सब होंगे पास सीरीज, तो उसने नोट्स बनाए थे, हमारे पास सेंड भी कर दिए थे। ये देखो इस तरीके से लिख लेना, छोटी छोटी बातें। आप चाहो तो ये तो आप प्रोवाइड कर देंगे यार, मतलब स्क्रीनशॉट क्या करोगे इतने स्क्रीनशॉट लेके, है ना, तो ये प्रोवाइड कर देंगे, ऐसा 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 लिख लेना और क्या। चलो भैया, तो कहाँ पर थे हम लोग? हम लोग थे भैया यहाँ पे, कहाँ गई हमारी कॉपी, ये रही। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, हमने कर लिया ये वाला कंप्लीट। अब बारी है किसके, किसको करने की, ट्रांसफार्मर को कंप्लीट करने की। ट्रांसफार्मर, ये दो भाई भाई बहन एक तरीके से, या फिर भाई भाई बोल सकते हो, एसी डायनामो और ट्रांसफार्मर, दोनों के दोनों आते हैं परीक्षा में, बहुत बार रिपीट हुए हैं, बहुत बार। ठीक है चलो, तो कहाँ गया हमारा एसी डायनामो? डायनामो समझा देते हैं, एसी डायनामो तो हो गया हमारा, ट्रांसफार्मर देख रहे थे, वेरी सॉरी। चलो पहले तो हम लोग वीडियो समझेंगे, वीडियो से एक बार समझ में आ गया तो फिर तो कहानी बहुत ईजी है। तो वीडियो के लिए हम लोग फिर से चलते हैं हमारे सेक्शन में, तो आप लोग पहले ये वीडियो देख लो, फिर उसके बाद आपको कहानी समझाते हैं। देखना भैया, ये जो अपने डीपी होती है घरों के पास, उसकी बात कर रहे हैं, उसको वो ट्रांसफार्मर बोल रहे हैं ये लोग, देख लीजिए आप लोग।
ठीक है, इस तरीके से हमारे पास कोइल्स लगी हुई होती है बहुत सारी, इनको बोलते हैं coil, C O I L, coil. ठीक है, एक कोइल में होते हैं दो कोइल, मतलब एक जो हमारे पास आर्मेचर होता है हमारा रेक्टेंगल शीट, ठीक है, सॉफ्ट आयरन रोड, उसके अंदर होती है हमारे पास दो कोइल्स, एक में कम टर्न होते हैं, एक में ज्यादा टर्न होते हैं। दिख रहा है ना आपको ऐसा? चलो तो इतना आपको समझ में आया।
Yes sir.
अब देखो आप लोग आगे, बस इतना सही है, ये कोई ट्रांसफार्मर कोई बड़ी चीज नहीं है। चलो तो ट्रांसफार्मर अब आपको समझाते हैं भैया। ठीक है, ट्रांसफार्मर तो क्वेश्चन कैसे आता है वो देख लो आप लोग पहले। आ, आपसे ये बोलेंगे कि explain working of transformer on the basis of the following point. सबसे पहले डायग्राम बना दो, प्रिंसिपल लिख दो, कंस्ट्रक्शन लिख दो। ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये तो आएगा ही आएगा अगर कंस्ट्रक्शन ये आता है तो ट्रांसफार्मर। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है एनर्जी लॉस का, एनर्जी लॉस का, ठीक है, एनर्जी लॉस का। तो ये आपको करवाना जरूरी है और ये चीज़ करवानी जरूरी है। बाकी यूजेस हो गए फॉर्मूला के, ये जो चीज़ें हैं ये आ, आ सकती है, बट इनमें बहुत टाइम लग जाता है करने में, खासकर फॉर्मूला डेरिवेशन करने में। तो हम लोग इसको स्किप करेंगे, हम लोग जो इंपॉर्टेंट है वो करेंगे। चलो तो भैया ट्रांसफार्मर का डायग्राम कैसे बनाना है, ऐसे बनाना है आपको, बस ये रेक्टेंगल शीट बना लेना, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, इस तरीके से यहाँ पर फेरी लगाएंगे, मतलब आप लोग इस तरीके से कॉइल बनाएंगे, एक तरफ ज्यादा टर्न है एक तरफ कम। इसमें अगर आप लोग आठ दस बनाओ तो इधर चार पांच बनाना बस, आई बात समझ में? ऐसा करना है। यहाँ पे दो पॉइंट, यहाँ पे दो पॉइंट, यहाँ से करंट आएगा और यहाँ से हमारे घरों में आएगा, मतलब यहाँ पर यहाँ से करंट डीपी में आएगा बाहर से, यहाँ से हमारे घरों में आएगा, ठीक है, आई बात समझ में? ऐसा होता है। कोयल के नाम दे देना प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी कोइल्स बोल देना, इसको सेकेंडरी कोइल्स बोल देना, ठीक है। अभी तो ये तो कंस्ट्रक्शन की बात हो गई, इनको लिखेंगे जब आपको एक बार समझाएंगे। लेकिन अब आप लोग देखो प्रिंसिपल, प्रिंसिपल क्या है इसका, इसका प्रिंसिपल क्या है भैया, इसका प्रिंसिपल है म्यूचुअल इंडक्शन। किस, क्या प्रिंसिपल है इसका? Mutual induction. अब ये म्यूचुअल इंडक्शन क्या होता है? म्यूचुअल मतलब होता है दो, ठीक है। तो यहाँ पे कितनी कोइल्स है इसे याद करो कि आपके पास दो कोइल्स है, इसलिए म्यूचुअल इंडक्शन होगा। मतलब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से करंट, यहाँ से करंट कहाँ पे जनरेट होगा, यहाँ पे जनरेट होगा, मतलब करंट इसमें आया, ठीक है, और भैया कोई आया कि चलो यार चेक तो करें कि यहाँ पे करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसने लगा दी यहाँ पे हाथ, तो उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। कैसे हो जाएगी डेथ? क्योंकि उसको क्या लगा कि भैया करंट तो यहाँ पे आ रहा है, यहाँ तो आता नहीं है। उसने चैप्टर कर दिया था स्किप, क्लास ट्वेल्थ में था जब उसने ये चैप्टर पढ़ के नहीं गया था, तो लग गया करंट, हो गई उसकी डेथ। आई बात समझ में? तो ये चीजें हैं। तो अगर करंट यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ पर भी जनरेट होगा, इसको बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्शन। ट्रांसफार्मर क्या होता है ये तो हमने बताया ही नहीं। तो ट्रांसफार्मर एक डिवाइस होता है जो क्या करता है, which increase और डिक्रीज अल्टरनेटिंग वोल्टेज और करंट, you can say.
क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब यह हुआ कि जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है वो करंट को बढ़ा भी सकता है, या फिर आप लोग बोलना चाहो तो वोल्टेज को बोल सकते हो कि वोल्टेज को बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है, ठीक है। तो ये काम किसका होता है? हमारे ट्रांसफार्मर का होता है। ओके, ट्रांसफार्मर क्या करता है एक बार और आप लोग सभी सुन लीजिए। Transformer is an an device which increase और डिक्रीज अल्टरनेटिंग वोल्टेज। अल्टरनेटिंग वोल्टेज को बढ़ा भी देता है और घटा भी देता है। ये काम होता है किसका? ट्रांसफार्मर का। प्रिंसिपल क्या बताओगे? Principle is mutual induction. अब क्वेश्चन आ सकता है कि भैया म्यूचुअल इंडक्शन क्या होता है दो नंबर में, तो क्या बोलोगे? When the current flowing in one coil, जब करंट एक कोइल में फ्लो हो रहा हो और इज चेंज्ड, और उसमें चेंजेस आ रहा हो, उस करंट में बार बार चेंजेस आ रहा हो, तो इससे क्या होगा, दूसरी कोइल जो कि उसके पास रखी हुई है उस, उसमें क्या होगा, ईएमएफ जनरेट होगा। आप ईएमएफ लिखना चाहो तो ईएमएफ लिख देना, या फिर अगर आप लोग करंट लिख के आओगे, इंड्यूस्ड करंट लिख के आओगे, तब भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही रहेगा वो। करंट भी जनरेट होगा, ईएमएफ भी जनरेट होगा, ठीक है। ईएमएफ आएगा तभी तो करंट आएगा, आई बात समझ में। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ लिख दो या करंट लिख दो, एक ही बात है, is generated in the coil kept near by, या फिर आप लोग अपनी भाषा में लिख देना कि सेकेंडरी कोइल में भैया करंट जनरेट हो जाएगा। तो ये होता है इसका प्रिंसिपल। बात करते हैं कंस्ट्रक्शन की, तो तीन चीजें इंपॉर्टेंट है, laminated soft iron core, primary coil, secondary coil. Laminated soft iron core, primary coil, secondary coil, सभी साथ साथ बोलेंगे, laminated soft iron core, primary coil, secondary coil, ठीक है। मनी मन में आप लोग एक बार बोल के देख लीजिए, तीन पॉइंट लिख के आने किसी भी हाल में जब भी कंस्ट्रक्शन आपसे पूछे। Laminated soft iron core, primary coil, secondary coil, ठीक है, ये चीज लिखनी है। अब, अब आप लोग अपनी भाषा में लिख देना कि भैया लेमिनेटेड सॉफ्ट आयरन कोर क्या होती है, कि रेक्टेंगल शीट होती है, ठीक है। आप लोग चाहो तो इसको नाम दे देना कि ए बी सी डी, इस तरीके से नाम दे देना। आई बात समझ में। प्राइमरी कोइल में बता देना कि भैया यहाँ पे ज़्यादा टर्न होते हैं, इधर कम टर्न होते हैं, तो अगर ज़्यादा टर्न हो गए यहाँ पे तो यहाँ से क्या होगा, करंट ज़्यादा बनेगा, यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे क्या होगा, करंट कम बनेगा इसके कंपेयर में, मतलब यहाँ तो बनेगा ही नहीं करंट, यहाँ तो करंट आ रहा है। तो ऐसा बता देना कि यहाँ पे ज़्यादा टर्न होंगे, यहाँ पे कम टर्न होंगे। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे कम टर्न हो, यहाँ पे ज़्यादा हो जाए, लेकिन वो जो केस होगा वो दूसरा केस होगा। यहाँ पे अगर आप लोग ज़्यादा टर्न बनाओगे तो यहाँ पे क्या होगा, कम मिलेगा, यहाँ पे कम मिलेगा, इसलिए उसको बोलते हैं स्टेप डाउन। हमारे घरों के आसपास जो लगे होते हैं ना डीपी, उनमें उसको बोलते हैं step down transformer. Step up जो होता है उसमें इधर कम टर्न होते हैं, इधर ज़्यादा टर्न होते हैं, इधर ज़्यादा टर्न होते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं step down transformer, step down, ठीक है। चलो, तो कंस्ट्रक्शन समझ में आ गई, अपनी भाषा में लिख देना। यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी, बट इतना आप लोग मत करना, टाइम आपके पास बहुत कम है। चलो भैया, एक बात और आप लोग समझ लीजिए कि एनर्जी लॉस यहाँ से पूछा जाता है चार नंबर में, तो डायरेक्टली आपसे पूछ लेंगे कि बताओ एनर्जी लॉसेस। तो एनर्जी कैसे लॉस हो सकती है, आप लोग खुद सोच के देखो।
एनर्जी लॉस का मतलब क्या होता है और एनर्जी लॉस लॉस कैसे होती है वो आपको समझाते हैं फटाफट। देखिए यहाँ से करंट यहाँ पे जाएगा तो एनर्जी कहाँ से लॉस हो सकती है? अगर यहाँ पे गैप बहुत ज्यादा है, अगर यहाँ पे गैप बहुत ज्यादा है तो लॉस हो सकता है। इस तरीके से चार केसेस हमारे पास बनेंगे, वो चार केसेस हम लोग देखने वाले हैं कि एनर्जी कैसे हमारे पास लॉस हो सकती है। तो यहाँ पे आप लोग सारी चीज छोड़ देना, यहाँ पे आना डायरेक्ट, यहाँ पे एनर्जी लॉस इन ट्रांसफॉर्मर। सबसे पहले होता है कॉपर लॉस, ये एल ओ डबल एस लिखा हुआ है, कॉपर लॉस। कॉपर लॉस कैसे होता है? The coil of transformer are made up of wire of copper. It has definitely some resistance. So according to the Joule's law, the heat produced or heat production, some part of electrical energy is losses in the form of heating energy. अब भैया देखो, आप लोग सभी समझो कि हमारी जो जो ट्रांसफार्मर वो किससे बना हुआ है? कॉपर से बना हुआ है, है ना। तो कॉपर में क्या होता है भैया? कॉपर में भी रेजिस्टेंस होता है, तो इसकी वजह से क्या होगा भैया, गर्म हो जाएगी हमारी कॉपर। तो गर्म होने से क्या होता है, नुकसान होता है कि नहीं होता है? तो इसी को बोल दो लॉस। तो अगर आप लोग अपने सिंपल भाषा में समझना चाहो तो ये बोल देना कि भैया कॉपर लॉस होता है, इस वजह से वो हीट होती है, हीट होने की वजह से हमारी एनर्जी लॉस होती है, ठीक है। अब आपको सॉल्यूशन नहीं बताना है कि इसको सॉल्व करने के लिए क्या करें, बाकी समझना चाहो तो अपने ज्ञान के लिए याद कर सकते हो कि आप लोग अगर थिक वायर यूज करोगे, मोटे वायर यूज करोगे तो इसका सॉल्यूशन निकाला जा सकता है। मैग्नेटिक फ्लक्स लीकेज, ये लीकेज लिखा हुआ है, स्पेलिंग सही कर लेना, एल ई ए आएगा यहाँ पे, आई की जगह पे ई ए आएगा। तो मैग्नेटिक फ्लक्स लीकेज ये भी एक नुकसान का कारण बनता है। अच्छा क्या होता है ये, ये समझो आप लोग सबसे पहले। मैग्नेटिक फ्लक्स का लीकेज का मतलब ये है कि भैया यहां से, मतलब यहां पे कोयल थी, आपको यहां पे बना के दिखा देते हैं एक बार और। तो यहां पे देखिए आप लोग, अच्छा यहां पे इस तरीके से बना देते हैं, यहां पे ज्यादा कोयल थी, यहां पे कम टर्न थे एक तरीके से। तो यहां से यहां पे क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स कुछ हद तक लीक हो जाएगा, ठीक है। यहां से चला हंड्रेड परसेंट, तो यहां पे पहुंचेगा अस्सी परसेंट, तो बीस में बीस, बीस परसेंट जो होगा वो लॉस हो जाएगा। इस तरीके से इसको बोलते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स में लीकेज आ जाना, मैग्नेटिक फ्लक्स में लीकेज आ जाना, तो ये कारण हो जाएगा। आयरन लॉस भी एक पार्ट होता है। आयरन लॉस, आयरन लॉस क्या होता है? Some part of energy is loss in the form of eddy current. अब एडी करंट आपके सिलेबस से रिड्यूस हो चुका है, तो एडी करंट भी एक कारण बनता है, लेकिन आप लोग इसको डायरेक्ट याद रख लो कि एक तो कॉपर लॉस होता है, एक होता है हमारे पास मैग्नेटिक फ्लक्स का लीकेज, एक होता है आयरन लॉसेस, ठीक है। अब एडी करंट क्या होता है इसको समझाने से कोई मतलब नहीं है, अभी आप लोग इसको डायरेक्ट याद रख लो कि भैया आयरन लॉस भी होता है किसकी वजह से, एडी करंट की वजह से। आई बात समझ में, यहाँ पे एडी करंट बन जाता है, एडी करंट अच्छा नहीं होता है, ठीक है। बाकी और आपको पॉइंट याद करवाते हैं, चौथा point humming loss, voice loss क्या होता है ये? हमिंग लॉस या फिर नॉइस जो होती है, मतलब आपने देखा होगा डीपी के पास से आवाज आती है, वो आवाज क्या है, एक तरीके से जो हमारी एनर्जी है वो क्या है, वॉइस के फॉर्म में या नॉइस के फॉर्म में रिलीज हो रही है, इस वजह से यहां पर भी लॉस हो रहा है, ठीक है। नॉइस आती है ना, नॉइस, नॉइस की वजह से भी यहाँ पे नुकसान हो रहा है। A transformer produce humming noises due to the magnetism, magnetization effect. So some part of energy is lost in the form of sound energy. To avoid humming loss, oil used in the transformer. तो भैया अगर आपको ये हटाना है या ये जो वॉइस आती है उसको कम करना है या फिर बिल्कुल जीरो करना है, जीरो तो नहीं होगा लेकिन कम करना है एक तरीके से, तो आप लोग उसमें ऑयल डाल दो, तेल डाल दो, अच्छी तेल पॉलिश करो उसकी, हो जाएगा। तो ये थे हमारे पास चार पॉइंट्स। आ, इसके जो नोट्स होंगे, शॉर्ट नोट्स आपको प्रोवाइड कर देंगे, तो उसकी चिंता मत करना। अभी आप लोग चाहो तो लिख सकते हो कि ये जो क्वेश्चन लिख लो आप लोग, या टॉपिक लिख लो कि एनर्जी लॉस इन ट्रांसफार्मर, चार पॉइंट आपको याद करने हैं, copper loss, magnetic flux leakage, iron loss और साथ में आएगा हमिंग लॉस। ठीक है, चलो एक बार बिना देखे आप लोग सभी आ, बोल लीजिए अपने मनी मन में कौन कौन से चार लॉस होते हैं, याद हुए कि नहीं हुए आपको देख लीजिए एक बार। कोई ऐसा है जिसको याद हो गए चारों पॉइंट?
सर ये एक ही क्वेश्चन के अंदर लिखना है पूरा?
नहीं, आपसे वो पूछेंगे तब लिखना है आपको। अगर वो बोल दे कि भैया एनर्जी लॉस बताओ ट्रांसफार्मर में कैसे होते हैं, ठीक है, तो लिख देना। अगर चार पूछे तो चार लिख देना, दो पूछे तो दो लिख देना।
सर ये अलग अलग आएँगे या एक क्वेश्चन में ही आएगा पूरा?
दो क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, ट्रांसफार्मर से दो क्वेश्चन बनते हैं। एक तो बनता है कि भैया डायग्राम बना दो, कंस्ट्रक्शन बता दो, साथ में क्या बता दो आप लोग, प्रिंसिपल बता दो। एक क्वेश्चन बन गया। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि ट्रांसफार्मर में एनर्जी लॉस कैसे होते हैं, चार पॉइंट लिखो। तो दो क्वेश्चन आपके तैयार करवा दिया हमने। चलो आपका डाउट सॉल्व कर देते हैं यहाँ पे, आप लोग यहाँ पर देख के समझ जाओगे। जैसे यहाँ पे कभी-कभी ऐसा भी पूछ लेते, पहले पाँच नंबर में आता तब पूछते थे ये लोग कि आप ये बताओ कि any two reason for energy loss, ऐसे करके ये पूछ लेते थे। लेकिन इसका एक सेपरेट क्वेश्चन भी बनता है, शायद हमने ऊपर मेंशन किया होगा। तो इस तरीके से write any two cause of energy loss in transformer. अब चार नंबर में आ रहा है तो यहाँ से आपसे चार नंबर में पूछेंगे कि write any four cause of energy loss in transformer, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरीके से आपसे पूछेंगे। चलिए तो ये हमारा फिनिश हुआ, ट्रांसफार्मर खत्म हो गया भैया। तो दो क्वेश्चन हमने कर लिया, यहाँ से दो क्वेश्चन हो गए।
हेलो सर।
हाँ बोलो,
सर एक बार ट्रांसफार्मर को रिपीट कर सकते हो सर जल्दी?
ट्रांसफार्मर को बिल्कुल कर देंगे आपके लिए रिपीट। ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि क्या करता है, जो कि हमारा जो करंट है या फिर हम लोग बोल सकते हैं वोल्टेज है, वोल्टेज को कम ज्यादा करता है। ये हो गया ट्रांसफार्मर। दूसरी बात, ट्रांसफार्मर किस किसके प्रिंसिपल पर बेस्ड है, तो आप लोग बोलोगे बोलोगे म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पर ये बेस्ड है। उसके बाद आपसे वो पूछेंगे कि बताओ कंस्ट्रक्शन क्या क्या होती है, तो तीन चीजें क्या होती है, ल्यूमिनेटेड सॉफ्ट आयरन कोर, दूसरी चीज प्राइमरी कोइल, तीसरी चीज सेकेंडरी कोइल। ये तीन चीज आपको कंस्ट्रक्शन में लिखनी है। उसके बाद पूछेंगे कि भैया एनर्जी लॉस कैसे होता है, तो आपको लिखना पड़ेगा चार पॉइंट। चार पॉइंट कौन कौन से हैं, कौन बताएगा, कोई बताना चाहेगा?
Sir energy.
हाँ, एनर्जी लॉस कैसे होती है,
सर ल्यूमिनेटिंग उसके कारण जो बीच में रह जाती है स्पेस उसके कारण एनर्जी लूज हो जाती है।
हम्म
जैसे अगर हंड्रेड परसेंट आ रही है तो सेकेंडरी में एट्टी परसेंट ही जा पाएगी, ट्वेंटी परसेंट उसी में रह जाएगी।
हम्म। आपसे वो पूछेंगे कि चार पॉइंट बताइए, चार मेन कारण बताइए, तो आप चार पॉइंट कौन कौन से लिखेंगे वो आपसे हम पूछ रहे हैं। ये तो हमने आपको समझाने के लिए बताया था, बट जो चार पॉइंट आपको याद करवाएं वो आपके लिए मेन है। कोई है और जिसको याद हुए?
Copper loss.
कहाँ चला?
Sir
हाँ बोलो।
sir copper loss, magnetic flux leakage, iron loss और हमिंग लॉस।
Very good, very good, hmm वेरी गुड। तो ये चार पॉइंट हैं, ये चार पॉइंट आप लोग सभी याद कर लेना, ठीक है। चलो, तो हमने दो क्वेश्चंस यहाँ से उठा लिए, ईएमआई से जो सबसे इजी क्वेश्चंस थे जो पाँच नंबर में और मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो उठा लिए। अब हम लोग ऐसे से तो उठा लिए, अब एक काम करते हैं, एक क्वेश्चन उठा लेते हैं ईएमआई से। ईएमआई से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो उठा लेते हैं ताकि हमारे दोनों चैप्टर्स।
सर ये जो सर ये जो अपन ने जो कॉपर लॉस वगैरह की डेफिनेशन लिखी थी आगे, इन्हें लिखना जरूरी है?
हाँ नहीं, इतना कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, अपनी भाषा में लिख देना। जो कॉपी चेकर होता है वो सिर्फ सबसे जरूरी चीज़ ये देखता है कि आपने जो हेडिंग डाली है वो तो सही डाली है ना, वो सबसे इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
बाकी
हाँ बस खाली ये क्वेश्चन में ये लिखा है, खाली बस ये बताइए कि क्यों लोग का इसके लॉस क्या है ट्रांसफार्मर, ये लिख देना बस, है ना?
हाँ, तो चार पॉइंट तो लिखोगे आप। खुद सोचो यार कि चार नंबर में अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लेता है कि आ, चार पॉइंट लिखिए, तो इसका मतलब ये थोड़ी सिर्फ आप लोग बस नाम लिख के आ जाओगे, आपको कुछ ना कुछ लिखना पड़ेगा ना फॉर्मेलिटी के लिए।
जी सर। जी सर।
तो लिख के आ जाना बस कि भैया कॉपर लॉस भी एक कारण बनता है एनर्जी लॉस का, जो कि अच्छा नहीं होता है, ऐसा बड़ा चढ़ा के लिख देना, और क्या, ऐसा करना है आपको। चलो, तो हम लोग यहाँ से उठाने वाले हैं क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट, जो कि बहुत ईजी भी एक तरीके से, तो बस समझना आप लोग सभी, कॉन्सेप्ट समझ गए ना तो मन से लिख दोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो क्वेश्चन आपसे ये पूछता है, पहले क्वेश्चन दिखाते हैं आपको ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि क्वेश्चन कैसे आने वाला है परीक्षा में। ये पूछेगा प्रश्न, explain Faraday's law of EMI, also explain the Lenz law. इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। देख लीजिए क्वेश्चन को अच्छे से। फराडे के नियम लिखिए और उसको एक्सप्लेन और, और लेंज लॉ को समझाइए। फराडे के दो नियम होते हैं, दोनों लिखिए, साथ में लेंज लॉ क्या होता है इसको भी समझाइए। ऐसे करके आपसे पूछेगा। हो सकता है आपसे सिर्फ एक ही पूछ ले वो कि फराडे के नियम लिख दो भैया चार नंबर में, या फिर आपसे लेंज लॉ अकेले में भी पूछ सकता है वो, ठीक है। तो ये दोनों चीजें हैं, तो दो चीजें हम लोग एक साथ कवर करने वाले हैं। देखो यहाँ से ये कर लिया ना आपने, ये वाला क्वेश्चन कर लिया ना, तो बहुत सारे छोटे छोटे क्वेश्चंस ऑटोमेटिक खत्म हो जाएंगे। जैसे आपने देखा होगा महाभारत वगैरह में या फिर कहीं पर भी जहाँ पे युद्ध होते हैं, अगर मेन आदमी को मार दिया तो जो चिंगी बिंगी होने छोटे छोटे हैं वो तो ऑटोमेटिक फिनिश हो जाएंगे, ठीक है। जैसे हमारे अर्जुन जो थे, अर्जुन भीम एक तीर, एक तीर में ही बहुत सारों को निपटा देते थे, ठीक है। तो यही तो चीज़ है, आपको एक तीर, ये है वो तीर ब्रह्मास्त्र आपका, ये ब्रह्मास्त्र है और ये सब वो है सैनिक। कितने सैनिक है हमारे पास? दस सैनिक है, एक ही तीर में सब चले जाएंगे, सब तो नहीं जाएंगे एक तरीके से, लेकिन बहुत सारे चले जाएंगे इसमें से। लेंज लॉ चला जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चला जाएगा, और बहुत वैसे चले जाएंगे क्वेश्चन हमारे। ये तो हमने पहले ही फिनिश कर लिया। सेल्फ इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन थोड़ा थोड़ा समझ में आने लग जाएगा आपको, मैग्नेटिक फ्लक्स आपका चला जाएगा, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके एक ही क्वेश्चन से चली जाएगी। चलो तो आ जाते हैं फिर से कॉन्सेप्ट के ऊपर। देखिए भैया, बहुत सिंपल सी बात है। पहले तो ये कॉन्सेप्ट समझने के लिए इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है, मतलब कि आपको परीक्षा में ऐसा बना के नहीं आना है, ठीक है, बस समझने के लिए। देखिए हमारे पास ये था गैल्वेनोमीटर, यहाँ से हमारे पास आया आ, हमारा बार मैग्नेट। इसको हम लोग अभी तो कुछ नहीं किया तो कोई करंट यहाँ पे नहीं बना। इधर लेके गए तो इसने डायरेक्शन इधर शो करी। देखो ध्यान से देखना, ऑब्जर्व करना अच्छे से। आपने इसको इधर लेकर गए, इसने किधर दिया भैया आपको डायरेक्शन इस तरफ दी, मतलब उल्टी डायरेक्शन में दी। फिर आपने क्या करा, इसको अंदर रख दिया, तब भी कुछ नहीं हुआ। और देखो भैया और क्या होता है, आपने इसको इधर लेके गए, अब भैया ये नाराज हो गया कि आप इधर क्यों चले गए, हम इधर जाएंगे, ठीक है, तो ये इधर चला गया। इसके बाद आपने बहुत तेजी के साथ इधर लेके गए तो इसने भी बहुत तेजी के साथ इधर आपको जवाब दे दिया, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा है ये होने वाला है। अब ये जो केस है, आ, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पे शायद ये इस तरफ जाएगा, ये इस तरफ जाएगा, या फिर क्या बताना चाह रहे हैं, as per towards left, left direct, left deflection. मतलब यही है कि आप लोग सिर्फ इतने पे ध्यान दो, इसको भी आप लोग रहने दो। ये जो ये जो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच, पाँच केस बने हैं, इससे आपको समझ में आया कि जब हम लोग इसको मोशन करवाते हैं तभी जाके ये डिफ्लेक्शन शो करता है उल्टी डायरेक्शन में। ध्यान से सुनना क्या बोला मैंने, जब हम, हम इसको मोशन करवाते हैं, रिलेटिव मोशन करवाते रहते हैं, तब जाके ये डिफ्लेक्शन शो करता है उल्टी डायरेक्शन में। अगर हम लोग इसको एक जगह पे रख देते हैं तब कुछ भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या बनेगा भैया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का दो नंबर का क्वेश्चन आता है, तो बोलोगे वेनेवर, जब भी हम लोग रिलेटिव मोशन करवाते हैं तब कोयल के अंदर क्या होता है, coil, coil and bar magnet का जब हम लोग रिलेटिव मोशन करवाते हैं, then an induced EMF is set up across the end of the coil. तो कोयल के, कोयल के दो पॉइंट के, मतलब दो एंड पॉइंट जो होते हैं वहां पे क्या जनरेट हो जाएगा, ईएमएफ जनरेट हो जाएगा। ध्यान से सुनना, ईएमएफ और करंट क्या चीजें होती है, आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर करवा देते हैं पहले। ईएमएफ मतलब होते हैं कि यहां से यहां तक आप करंट को बता देगा भैया देखो यहां से यहां तक जाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आएगा ईएमएफ, उसके बाद आएगा करंट। करंट बोलेगा ठीक है आपने रास्ता बता दिया, अब हम लोग चलना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये चीजें होती है। तो सबसे पहले क्या बनेगा, ईएमएफ बनेगा, उसको बोलते हैं इंड्यूस्ड। ये वर्ड लगाना मत भूलना, इंड्यूस्ड। इंड्यूस्ड का मतलब है कि ये असली करंट नहीं है, वास्तविक करंट नहीं है, ये बना हुआ करंट है, इंड्यूस्ड ईएमएफ या फिर इंड्यूस्ड करंट आप लोग लिख सकते हो। तो ये कहाँ पे सेटअप होगा, एंड ऑफ द कोइल, दोनों पॉइंट के बीच में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं इंड्यूस्ड करंट, और इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इंड्यूस्ड करंट जो जनरेट हुआ है। और इस फिनोमिना को, इस पूरे के पूरे जो आपने देखा प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। फिर से एक बार और सुन लो, जब भी आप रिलेटिव मोशन करवाओगे कोइल और मैग्नेट के बीच में तो इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, किसके बीच में, एंड ऑफ द कोइल के बीच में। इसी को हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब भैया फराडे ने क्या किया, फराडे आपसे ज्यादा समझदार था, आपने तो सिर्फ देखा, उसने इसको समझा। उसने क्या करा, उसने समझा कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो उसने अपने नियम दिए। उसने क्या दिए, नियम दिए। क्या नियम दिए वो देख लो। फराडे ने दो नियम दिए जिनको बोलते हैं Faraday's law of electromagnetic induction. दो नियम दिए, पहला नियम और दूसरा नियम। दोनों के दोनों समझने के लिए इजी रहेंगे अगर आप कॉन्सेप्ट वाइज चलोगे तो, बाकी कोई बड़ी बात नहीं है। एक फॉर्मूला इसका बनेगा छोटा सा, उसको भी आपको समझाएंगे। तो उन्होंने पहला और दूसरा नियम दिया, पहला और दूसरा नियम दिया। पहला नियम क्या दिया, पहला नियम उन्होंने दिया whenever magnetic flux associated with the circuit change induced EMF is produced. आपने क्या किया भैया, आपने तो देख के बोल दिया कि भैया जब भी इसको रिलेटिव मोशन करवाएंगे तब यहाँ पे करंट बनेगा, लेकिन उन्होंने इसमें डीप में गए। उन्होंने क्या देखा कि यार रिलेटिव मोशन क्या चीज होती है, फिजिक्स में केमिस्ट्री में रिलेटिव मोशन क्या कुछ मैथमेटिकल टर्म है क्या, कुछ नहीं है, ये तो बोलने की बात है बस। उन्होंने क्या पकड़ा, उन्होंने पकड़ा फ्लक्स को, कि जब भी फ्लक्स में चेंज आएगा, किसमें आएगा चेंज, फ्लक्स में चेंज आएगा, तब जाके क्या बनेगा, तब जाके हमारे पास बनेगा इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ। ये चीज इन्होंने पकड़ ली बस। मतलब बात वही है यार, कान को ऐसे पकड़ो या ऐसे पकड़ो, घुमा के हाथ घुमा के पकड़ो, बात तो वही है ना। आई बात समझ में, ये चीज है। बाकी फराडे ने उसको इस तरीके से एक्सप्लेन किया कि whenever magnetic flux associated with the circuit change induced EMF is produced. बात तो वही है कि इन्होंने रिलेटिव मोशन को हटा के क्या बोल दिया इन्होंने, इन्होंने मैग्नेटिक फ्लक्स वर्ड यूज कर लिया, ठीक है। बस इतना सा काम है। ये आपका पहला नियम हो गया। अब दूसरा नियम समझ लो, दूसरा नियम क्या है। दूसरा नियम में उन्होंने बोला कि यार बच्चों को इतना आसान तो नहीं बनाते हैं, थोड़ा सा मुश्किल बनाते हैं ताकि कठिन लगे परीक्षा में। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने लगाया दूसरा नियम कि बच्चों को डर लगता है मैथ से, तो उन्होंने क्या बोला, अब हम लोग मैथ्स देंगे यहाँ पे सेकंड नियम में। तो दूसरे नियम में क्या दिया उन्होंने, मैथ्स लेके आ गए, मैथ्स घुसा दिया। अब जो वीक स्टूडेंट्स हैं, वीक मतलब कि जो मानसिकता से वीक है, उनको क्या लगा, अरे भैया मैथ्स आ गया इसको तो छोड़ो। लेकिन जो समझदार बच्चे हैं वो समझ गए होंगे कि उन्होंने यहीं पे कहीं पे घुमाया होगा और मैथ्स का फॉर्मूला बना दिया होगा। तो बिल्कुल सही है, ऐसे ही उन्होंने किया। उन्होंने क्या किया भैया, the magnitude of the induced EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux associated with the circuit. बस बात खत्म। The magnitude of the induced EMF. अब थोड़ी देर के लिए मान लो कि यहां पे ये जो लिखा हुआ है इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ, क्या लिखा हुआ है? इंड्यूस्ड ईएमएफ। ये क्या होता है जो बनता है, इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए ई बोल देते हैं। Induced EMF, the magnitude of the induced EMF is directly proportional, is directly proportional. ये भी सिंबल आप लोग समझते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का, ये होता है। ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? ये rate of change of magnetic flux, rate of change of magnetic flux के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्या समझ में आया भैया इससे हमको? मैग्नेटिक फ्लक्स को हम लोग लिखते हैं फाई, इस तरीके से फाई बनता है, यहां पे लिखते हैं हम लोग बी, फाई बी, ठीक है। अब क्या बोला उन्होंने, रेट ऑफ चेंज ऑफ, तो रेट ऑफ चेंज मतलब हमको क्या करना पड़ेगा, यहां पे आपको डिफरेंशिएशन लगाना पड़ेगा, d phi by d t time के रिस्पेक्ट में, बस ये बात होगी खत्म। अब बच-, जिन बच्चों ने समझा होगा कॉन्सेप्ट तो वो समझ गए होंगे कि यार वही तो चीज लिखी हुई है इन्होंने कि इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा, कब बनेगा, जब यहाँ पे चेंज आएगा, बस इन्होंने इस तरीके से लिख दिया, खत्म। जी हाँ खत्म। ये देख लो, अब डायरेक्ट यहाँ पे आ जाओ कि भैया यहाँ पे आया चेंज, यहाँ पे आया टाइम, इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करना है। अब भैया इसको आ, अगर हमको चेंज बताना तो चेंज कैसे आता है, एक में से एक को माइनस करते हैं तभी तो आता है, तो दो में से एक को माइनस कर दो, फाइव टू में से फाइव वन को माइनस कर दो। अब इसको आप लोग डायरेक्ट क्या लिख सकते हो, D phi by D T, यहाँ पे लगा है प्रोपोर्शनलिटी का साइन, जब ये हटता है तो आता है इक्वल टू का साइन, और यहाँ पे कांस्टेंट आता है। इस बार कांस्टेंट में क्या आएगा, कांस्टेंट में आएगा माइनस के, माइनस के। अब बच्चे सोचेंगे अरे यार ये माइनस क्यों आ गया है, तो माइनस किस लिए आया पता है आपको? अगर आपने ध्यान से सुना होगा जब हमने बोला था, हमने बोला था कि अगर ये इधर जाएगा तो ये इसका उल्टा जाएगा, उल्टा। तो माइनस साइन कुछ नहीं है, माइनस साइन ये बताता है कि हमेशा जो डायरेक्शन होगी ना, डायरेक्शन होगी उल्टी, डायरेक्शन कैसी होगी, उल्टी होगी डायरेक्शन, बस इतना सा काम है। ये उसको हमने इस तरीके से इंग्लिश में लिखा हुआ है कि माइनस साइन कुछ नहीं है, माइनस साइन सिर्फ डायरेक्शन को बताता है। आई बात समझ में, जो कि अपोज करता है चेंज को। तो कॉन्सेप्ट से चलोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। तो आपको इंपॉर्टेंट चीज ये लिख के आनी है, ठीक है। इतनी सारी चीजें हैं, आप लोग थोड़ा सा इसको पढ़ लेना अपनी भाषा में। इसके बाद तो ये तो कुछ भी नहीं है यार, मैथमेटिकल चीजें लिखी कि फाइव वन क्या है, फाइव टू क्या है, टी क्या है, टाइम है, बस ये चीजें हैं। बाकी इस तरीके से बना के आ जाना परीक्षा में। खत्म हो गया क्वेश्चन। एक तरीके से जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इस चैप्टर का वो तो हमने करवा दिया खत्म। यहां से आपके दो नंबर का क्वेश्चन जो बनता है ईएमआई, ईएमआई की डेफिनेशन जो बनती है ये यहां से खत्म हो जाएगी। फराडे का नियम जो है वो इस तरीके से खत्म होगा। उसके बाद लास्ट में मैथमेटिकल टर्म लिखनी है आपको। अच्छा, ऐसा कोई है जिसको अच्छे से समझ में आ गया ये? पहले तो ये बताओ, आया समझ सबको समझ में?
Yes sir.
हम्म
भैया एक बार रिपीट कर दो इसे।
ठीक है, रिपीट कर देते हैं।
सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहले भैया बात कहाँ पे पहुंची, बात पहुंची कि यार ये हो क्या रहा है, अपने को बिल्कुल अपनी भाषा में उत्तर देना है। हमने देखा कि भैया यहाँ पे रिलेटिव, रिलेटिव मोशन हो रहा है। रिलेटिव मोशन समझते हो, वर्ड क्या लिखा है, रिलेटिव मोशन। रिलेटिव का मतलब है कि भैया इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, यहाँ पे रिलेटिव मोशन हो रहा है। जब भी रिलेटिव मोशन टेक प्लेस करेगा मतलब रिलेटिव मोशन होगा किसके बीच में, अब रिलेटिव मोशन किस किस के बीच में हो रहा है तो बताओ, कोयल के बीच में और मैग्नेट के बीच में, कोयल के बीच में और मैग्नेट के बीच में, कोयल के बीच में और मैग्नेट के बीच में। देन तब क्या होगा भैया, तब बनेगा इंड्यूस्ड ईएमएफ। ये वर्ड याद कर लो, इससे घबराओ मत। बहुत सारे बच्चे बोल रहे होंगे अरे हम तो इंड्यूस्ड ईएमएफ लिख के नहीं आएंगे, हम तो इंड्यूस्ड करंट लिख के आएंगे। तो सीख लो इसको, सीखने में कितना टाइम लगेगा। इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ कहाँ पे बनेगा, सेटअप होगा किस किस के बीच में, कोयल के बीच में, सॉरी एंड के बीच में, एंड ऑफ द कोयल। दो कोयल के जो हमारी कोयल होती है उसके दो एंड होते हैं, एक तो एक एंड है, एक एंड है, तो दोनों के बीच में जनरेट होगा। बस ये इसको बोलते हैं हम लोग क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का फिनोमिना। अब बात आती है भैया दो नियम कौन कौन से दिए। दो नियम उन्होंने कुछ नहीं दिया, रिलेटिव मोशन को काट के आप लोग लिख देना मैग्नेटिक फ्लक्स, तो नियम नंबर वन बन जाएगा। दूसरा उन्होंने बताया कि भैया आप ये वाला फॉर्मूला याद कर लो, ये वाला कि EMF is directly proportional to rate in change in magnetic flux with respect to time. बस ये हो गया। अब यहाँ पे माइन इसको हटा के क्या करना, इसको हटा के माइनस के लिख देना। माइनस का मतलब क्या है, डायरेक्शन बता रहा है ये। आई बात समझ में? तो इस तरीके से आपका ये जो क्वेश्चन होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलो तो आप लोग अभी जब क्लास एंड हो जाए उसके बाद ये जो शॉर्ट नोट्स हैं इसको देखकर अपनी कॉपी में इनको लिख लेना शॉर्ट में। ठीक है, इसमें शायद हमने स्टार्टिंग में ही करवा दिया था इसको, तो ये सभी लिख, लिखने मत लग जाना, जो आज पढ़ाया ना आपको सिर्फ वो लिखना। ठीक है, आ, देखो मैग्नेटिक फ्लक्स अगर लिखना चाहो तो लिख लेना। फराडे का नियम देखो शॉर्ट में, बिल्कुल शॉर्ट में क्या समझोगे। पहला नियम बोलता है कि फाइव बी में अगर चेंज आएगा तो क्या जनरेट होगा, ई प्रोड्यूस्ड होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा। दूसरा नियम क्या बोला कि भैया अगर इस तरीके से लिखा है तो यहाँ पे इक्वल टू लगा के माइनस के D phi by D T लिख दो। ठीक है, change in flux with respect to time, ये खत्म हो गया है हमारा फराडे का नियम। अब दूसरा नियम क्या आता है, लेंज का नियम आता है।
सर एग्जाम में भी इतना ही लिखना है।
किसका नियम आता है, क्या हो गया,
एग्जाम में भी इतना ही लिखना है।
नहीं एग्जाम में ऐसा नहीं लिख के आना, एग्जाम में तो पूरा लिखना है, समझने के लिए, फटाफट समझने के लिए, रिवाइज करने के लिए। ये रिवाइज करने के लिए होता है। शॉर्ट नोट्स जो है सिर्फ रिवाइज करने के लिए हैं, एग्जाम में आपको पूरा लिखना है। लेकिन एग्जाम में पूरा तब लिखोगे ना जब कम से कम इतना तो आएगा आपको, इतना तो आपको आना ही चाहिए, तभी जाके आप लोग एग्जाम में लिख पाओगे। ओके, बड़ा करना आपको आना चाहिए, क्वेश्चन को कैसे बड़ा करते हैं कि भैया हेडिंग डाल दो, हेडिंग के नीचे दो लाइन खींचो, उसके नीचे आप लोग उसकी डेफिनेशन लिख दो, उसके बाद उसके मैथमेटिकल टर्म लिख दो, इस तरीके से आपको आना चाहिए। अच्छा आप लोग, हाँ बोलो।
सर अगर इतना इतना आ गया तो सर फिर मन से बनाकर भी लिख सकते हैं ना?
बिल्कुल लिख सकते हो यार, क्यों नहीं लिख सकते, मन से, मन से लिख सकते।
ठीक है सर।
चलो अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन की ओर, लेंज लॉ की। पता है लेंज लॉ आप सबको आता है, अगर आपने अभी तक क्लास करी है।
कॉपी में नोट करना पड़ेगा।
क्या हो गया,
कॉपी में नोट करना पड़ेगा।
बिल्कुल करना पड़ेगा नोट, नोट नहीं करोगे तो याद कैसे होगा, लिखना इनको, अभी क्लास फिनिश हो जाए उसके।
पीडीएफ।
के बाद।
नो सर।
हम्म,
सर आप पीडीएफ दोगे?
पीडीएफ भी देंगे, साथ में लिखना भी, ऐसा बोल रहे हैं। पीडीएफ तो दे देंगे आपको, लेकिन पीडीएफ से सब कुछ थोड़ी ना होगा। पीडीएफ तो दे देंगे, लेकिन आप लोग लिखना जरूर, क्योंकि छोटे से नोट्स होते हैं यार, सिर्फ दस मिनट बैठोगे इतने में तो सब लिख दोगे। आज जो जो पढ़ाया आपको सब कुछ लिख दोगे शॉर्ट नोट्स में। शॉर्ट नोट्स को लिखना है, बड़े बड़े जो आपको बताया ना उनको लिखने की जरूरत नहीं है, उनकी तो पीडीएफ दे देंगे आपको। अच्छा, लेंज लॉ क्या होता है? आप सभी को आता है भैया लेंज लॉ कैसे आता है? आपने जो नाइन, ये जो नेगेटिव साइन देखा, एक साइंटिस्ट आए लेंस, उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या किया भैया, उन्होंने फराडे की कम, कमियां पकड़ी, उन्होंने कमियां क्या निकाली, तो कमियां उनको नहीं मिली, लेकिन उनको एक चीज मिली है नेगेटिव साइन। नेगेटिव साइन से उन्होंने पूरी कहानी आगे की बना दी। उन्होंने क्या बनाया, उन्होंने बोला कि भैया कि जो लेंज लॉ होता है, लेंज लॉ ने ये बोला कि ये जो नेगेटिव साइन है ये क्या बताता है, ये बताता है अपोजिशन को, मतलब कि जो भी हमारा करंट बन रहा है वो क्या है, वो अपोजिट डायरेक्शन में बनेगा। इसको किन्होंने बताया, लेंज लॉ ने बताया। आपसे पूछ सकता है कि लेंज लॉ किसके ऊपर बेस्ड है, तो बोलोगे law of conservation of energy, कि एनर्जी कभी भी खत्म नहीं होती है। एनर्जी क्या होती है, फॉर्म चेंज करती है। जैसे आप लोगों की एनर्जी है, अभी आप लोग एनर्जी कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो, अभी आप लोग अपनी एनर्जी जो है वो यहाँ पे क्लास अटेंड करने में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो क्या इस एनर्जी का कुछ फायदा निकलेगा? जी हाँ, ये जो एनर्जी है ये आपके रिजल्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब एनर्जी खत्म नहीं होगी आपकी कभी भी। आप बोलते हैं ना आज तो एनर्जी खत्म हो गई यार, सब एनर्जी खत्म नहीं होती, कुछ ना कुछ काम किया होगा आपने, वहां पे एनर्जी गई है। तो वो ये law of conservation of energy, conservation मतलब संरक्षण, जो हमारी एनर्जी है वो संरक्षित होती है, खत्म नहीं होती कभी भी। तो किसने बोला है, लेंस ने बोला। देखा नहीं कि आपने अभी जो आपको दिखाया था डायग्राम, उसमें हमने क्या किया, मैग्नेट को घुमाया, हमारी मेहनत लगी, मेहनत का फल क्या मिला हमें, हमें मिल गया करंट। ये होता है neither created no destroy, energy कभी खत्म और डिस्ट्रॉय नहीं होती है। डायरेक्शन क्या बताती है भैया, डायरेक्शन का क्या सिस्टम है, इसको थोड़ा समझते हैं, डायरेक्शन समझाते हैं भैया आपको। Chapter number six, Lenz law ने क्या बोला, ये लिखने की जरूरत नहीं है। In the year eighteen twenty, eighteen twenty four, German scientist Lenz proposed a law to find the direction of the induced current. This law is based upon the conservation of energy. यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज इतनी है कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के ऊपर बेस्ड है। सबसे इंपॉर्टेंट है ये लाइन, ये लिख के आनी है आपको परीक्षा में। The direction of induced current, जो डायरेक्शन होगी इंड्यूस्ड करंट की वो कैसी होगी, is such that that it oppose the change और the cause which produced it. मतलब इसका ये हुआ कि इंड्यूस्ड करंट हमेशा किसको अपोज करेगा, जिसके द्वारा वो बनाया गया है। इंड्यूस्ड करंट किसको अपोज करेगा, उसको अपोज करेगा जिसके द्वारा ये बना है। इसको आप लोग इस तरीके से याद कर सकते हो कि जैसे कि एक बेटा है, बेटा किसको अपोज करेगा, बेटा अपने पिताजी को क्या करेगा, अपोज करेगा। क्यों करेगा, क्योंकि उन्होंने उसको बनाया है। तो बस ये है कि बिगड़ा हुआ बेटा एक तरीके से। तो इंड्यूस्ड करंट क्या है, बिगड़ा हुआ बेटा है, जो किसको अपोज करेगा भैया, जिसने इसको बनाया है, जिसने इसको प्रोड्यूस किया है। आई बात समझ में? तो बस ये है इसका आंसर। लेंज लॉ क्या होता है, लेंज लॉ में ये लाइन लिख के आएंगे आप लोग सभी, law of conservation of energy को ये फॉलो करता है या ओबे करता है, पालन करता है।
बस ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आप लोग डायग्राम बनाओ तो ये वाला बना के आ जाना कि भैया जब हम लोग यहाँ से नॉर्थ साउथ को लेके जाएंगे, इधर साउथ को लेके जाएंगे, तो ये भी साउथ बन जाएगा। क्यों बन जाएगा साउथ? ये साउथ की तरह बन जाएगा, देख रहे हो आप लोग, ऐसे ऐसे, ये साउथ एक तरीके से, ये इस तरीके से। तो साउथ क्यों बन गया? क्योंकि साउथ साउथ को क्या करता है? अपोज करता है। साउथ साउथ को क्या करता है? अपोज करता है। मतलब ये जो भी काम करेगा उसको ये अपोज करेगा। साउथ साउथ पता ना आपको मैग्नेट क्या करते हैं, आपस में अपोज करते हैं। तो ये इस तरीके से बन जाएगा। बन जाएगा मतलब ये नहीं कि ऐसा एस बन जाएगा यहाँ पे, आपको ऐसा प्रतीत होगा कि इसको अपोज कर रहा है, इसलिए हमने इस तरीके से बनाया कि यहाँ पे नॉर्थ है साउथ है, तो ये भी, ये भी एस की तरह बिहेव करेगा। इसके अलावा ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है। अब आप लोग इससे दूर लेके चले गए तो आपको अपोज कैसे करेगा कि आपको दूर नहीं जाने देगा। क्यों नहीं जाने देगा दूर? क्योंकि आप इससे दूर जाना चाहते हो, इसका काम है इसको अपोज करना। दूर जाने के लिए क्या करेगा, ये अपने आप में एन बना लेगा ताकि इसको अट्रैक्ट कर सके। बस ये दो, ये दो डायग्राम आप लोग बना के आ जाना। अब इतनी सारी चीजें आपको लिखने की जरूरत नहीं है, बस ये डायग्राम बना के आ जाना, ये लाइन लिख के आ जाना, ठीक है, ये लिख के आ जाना, ये डायग्राम बना के आ जाना बस। और बाकी ये लाइन भी लिखना आपको साथ में, ये वाली भी। इतने में आपका ये लेंज लॉ तैयार हो गया। अब देखो यार, ईएमआई और एसी से मिला के हमने कितने कितने क्वेश्चंस कर लिए। दो तो एसी से कर लिए और दो हमने ईएमआई से कर लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। बाकी इस चैप्टर को और भी उठाएंगे, लेकिन अभी के लिए ये चैप्टर इतना हमारे लिए सफिशिएंट है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बाकी और भी उठाएंगे इसको, इस चैप्टर को वापस से। ऐसा मत सोचना है खत्म कर दिया इस चैप्टर को, हम लोग उठाएंगे टाइम के हिसाब से। अब हम लोग चलते हैं अगले चैप्टर पे, जो कि हमारे पास है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जहां से हमारे पास चार नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, चांसेस हैं, लेकिन तीन नंबर का तो एटलीस्ट कंफर्म ही है कि यहाँ से तीन नंबर के क्वेश्चंस तो आएंगे ही आएंगे। कितने आएंगे? दो क्वेश्चन आए थे अभी हमारे मॉडल पेपर में, तो मान के चलो दो क्वेश्चन बन सकते हैं। और ये जो चैप्टर है ना सेमीकंडक्टर, बहुत ईजी है, नंबर देके जाता है बच्चों को, नंबर, ठीक है, नंबर देने वाला चैप्टर है।
सर
हाँ,
सर टोटल चार नंबर के कितने क्वेश्चन आते हैं?
चार नंबर के आपको मिलेंगे चार क्वेश्चन, तीन नंबर के भी आएंगे चार क्वेश्चन, दो नंबर के सात क्वेश्चन आएंगे और अट्ठाईस ऑब्जेक्टिव आएंगे, ठीक है।
सर
हाँ,
सर
सर टोटल टॉपिक्स जो आपने पढ़ाए हैं उसको सर आप एक बार रिकॉल करवा सकते हो?
अभी आपको रिकॉर्डिंग प्रोवाइड कर देंगे तो वहां पे आप लोग देख लेना। बाकी शॉर्ट नोट्स में हम जब एक बार रिवाइज करवाएंगे आपको, तब एक बार और रिवाइज हो जाएगा आपका, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं।
जी सर, ठीक है।
सर रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे ही मिलेगी?
रिकॉर्डिंग की जो लिंक होगी आपको प्रोवाइड कर देंगे। अब देखते हैं कहाँ पे हमको डालना है, यूट्यूब पे डालेंगे, प्राइवेट रखेंगे वीडियो को, हो सकता है प्राइवेट रखें या फिर देखते हैं जो भी होगा अब आपको बता देंगे, बट आपको मिल जाएगी रिकॉर्डिंग, इसकी गारंटी है। ओके चलो, तो बात कहाँ थे हम, कहाँ पे थे हम लोग?
ओके सर।
इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पे थे।
सर ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे?
हाँ,
ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे यहीं पे।
ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे, ऑब्जेक्टिव जब तो नब्बे परसेंट आएंगे हमारे।
सर
हाँ बोलो।
सर इस चैप्टर के क्वेश्चंस खत्म हो गए क्या जो अभी कराए चार?
नहीं हुए खत्म, खत्म तो नहीं होगा, चैप्टर बहुत बड़ा है, लेकिन जो हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो पकड़ के खत्म कर दिए। अब बारी है कि हम लोग इसी पे लगे हुए नहीं रहे, इसी पे लगे हुए रहेंगे तो पता चले कि हम पांच दिन में सिर्फ एक ही चैप्टर खत्म कर पाए। हमको ऐसे चलना है कि सब कुछ खाना है, ये भी खाना है, ये भी खाना है, इस तरीके से हमको करना है। जा एक बार और आएंगे यहाँ पे हम लोग
तो सर ईएमआई में से सर अभी बस इंपॉर्टेंट यही चार है ना?
ईएमआई और एसी से ये जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चार, ठीक है। बाकी हम लोग इसको और सुनो सुनो मेरी बात, ईएमआई और एसी पे हम लोग फिर से आएंगे एक बार और, लेकिन पहले हम लोग इनको फिनिश कर लेते हैं, ठीक है।
इन्हीं के चांस है सर आने।
सब कुछ करवा देंगे आप लोग, बिल्कुल भी चिंता मत करो। अभी जो करवा रहे हैं ना, बस करते जाओ।
जी सर।
चलो उठाएं सेमीकंडक्टर को, सेमीकंडक्टर को उठाते हैं भैया। उससे पहले आप लोग समझो तो सही सेमीकंडक्टर होता क्या है, थोड़ा सा ज्ञान ले लो इसका, काम आएगा सेमीकंडक्टर। देखो सबसे पहले बात आती है कंडक्टर क्या होता है, फिर सेमीकंडक्टर पे आएंगे। देखो कंडक्टर का मतलब होता है हमारे तार हो गए, कॉपर के वायर हो गए, कुछ भी मतलब ऐसी चीज जहां से करंट पास हो जाता है, उनको बोलते हैं कंडक्टर। इंसुलेटर क्या होता है? प्लास्टिक, लकड़ी, ग्लास, यहाँ पे लगाओ तार, बताओ करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, नहीं आएगा, इनको बोलते हैं इंसुलेटर। उसके बाद सेमीकंडक्टर क्या होता है? सेमीकंडक्टर का मतलब होता है कि यहां से करंट, यहां से करंट पास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। सेमीकंडक्टर कैसे, इसको समझते हैं हम लोग। देखिए जो भी करंट होता है वो कब बनता है? जब उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। जब तक इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं होंगे तो करंट नहीं बनाएंगे, ठीक है। जैसे मजदूर जो होते हैं, अगर आपके पास मजदूरी नहीं होंगे तो घर कैसे बनेगा भैया? आ रही है बात समझ में? मतलब आ, रेत मिट्टी जो होती है, ईंट वगैरह होती है, इधर से उधर कैसे जाएगी? मजदूरी तो ले जाएंगे, मतलब उनको फ्री करना पड़ेगा। आप कैद करके रख लो उनको तो नहीं काम चलेगा, आपको उनको फ्री करना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉन जब फ्री होंगे तभी जाके हमारे पास करंट बनता है, इलेक्ट्रिसिटी बनती है। अब यहाँ पे अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे ही नहीं, यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, इसलिए उनको इंसुलेटर बोलते हैं। आई बात समझ में? सेमीकंडक्टर में क्या होता है? अब आपसे कोई पूछे कि बताओ इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कि नहीं होते हैं, तो आप क्या बोलोगे कि अगर टेम्परेचर बहुत कम है, लो टेम्परेचर है भैया, है ना, तो लो टेम्परेचर तो, तो पे तो यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन्स होंगे नहीं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे नहीं होंगे। लेकिन जैसे ही आपने टेम्परेचर बढ़ाया, रूम टेम्परेचर पे इसको लेकर आगे, तो यहाँ पे क्या बन जाएंगे, यहाँ पे बनने लगेंगे फ्री इलेक्ट्रॉन्स। और एक बार फ्री इलेक्ट्रॉन्स बन गए तो क्या करने लग जाएगा, ये कंडक्टिविटी शो करने लग जाएगा। आई बात समझ में? कॉन्सेप्ट हुआ क्लियर? भैया समझ में ये आना चाहिए आपको कि अगर भैया बर्फीला शहर है तो वहां पे अगर आप लोग सेमीकंडक्टर चलाओगे तो वहां पे काम नहीं करेगा। लेकिन अगर आपने ऐसी जगह पे ले आए जहां पे टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर होता है 25 डिग्री सेल्सियस या फिर हल्का फुल्का कम ज़्यादा होगा, तो वहां पे तो बहुत अच्छे से काम करेगा। तो हम लोग ये समझ सकते हैं कि अगर हमारे पास क्या होगा, अगर हमारे पास टेम्परेचर अच्छा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो काम करेगा सेमीकंडक्टर, मतलब करंट को पास करेगा। अब आप लोग ये समझो कि इसके दो एग्जाम्पल याद कर लो, सिलिकॉन और जर्मेनियम। सिलिकॉन और जर्मेनियम ये दो एग्जाम्पल है जो कि सेमीकंडक्टर बन सकते हैं।
ठीक है, सेमीकंडक्टर बन सकते हैं। ये जो चैप्टर है इसमें दो दो नंबर के भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, तैयार रहिएगा। तीन नंबर में आपसे भी, भी पूछे जा सकते हैं। तीन नंबर का तो कंफर्म है लगभग कि यहाँ से आएगा ही आएगा। दो नंबर के लिए या फिर ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीजें पढ़ लेना, जो आपको पढ़ा रहे हैं ना ये ऑब्जेक्टिव में बन जाती है। पूछ लेंगे आपसे कि बताओ इनमें से किसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कंडक्टर में होते हैं, इंसुलेटर में होते हैं, सेमीकंडक्टर में होते हैं। ठीक है, कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स इजीली कहाँ पे पाए जाते हैं ऐसे पूछेंगे, तो इजीली कहाँ पे पाए जाते हैं, कंडक्टर में। उसके अलावा आपसे पूछ सकते हैं कि आ, कहाँ पे नहीं पाए जाते हैं, तो इंसुलेटर में बोल देना। एग्जाम्पल पूछ लेंगे कि सेमीकंडक्टर का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है, सिल्वर है, प्लास्टिक है या फिर जर्मेनियम है। इस तरीके से आपसे पूछ लेंगे, तो आपको आना चाहिए। ठीक है, अब ये भी एक क्वेश्चन है, लेकिन अभी आप लोग इस पर ना आए, आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे आए, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो ये है सेमीकंडक्टर कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ से बनते हैं आपके तीन तीन नंबर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत छोटा चैप्टर है, तो इसको तो हम लोग खत्म करेंगे ही करेंगे। तो सेमीकंडक्टर दो प्रकार के होते हैं भैया, एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक होता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। आपको देखने में लग रहा होगा इतनी सारी थ्योरी, ये थ्योरी नहीं है अगर आप लोग समझोगे तो। इसमें क्या है, बहुत सारी चीजें वो की वही बार बार आएगी, बार बार वही वही चीजें रिपीट होगी, लेकिन आप लोग समझो एक बार। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब क्या होता है? A semiconductor in its pure state is called intrinsic semiconductor. मतलब ऐसा सेमीकंडक्टर जो कि अपनी प्योर स्टेट में हो, जिसमें आपने मिलावट नहीं करी हो। जैसे दूध होता है, शुद्ध दूध क्या होता है, शुद्ध दूध और हमारा मिलावटी दूध, दोनों में अंतर क्या होता है कि जो शुद्ध दूध होता है वो अपनी प्योर स्टेट में होता है, प्योर स्टेट में। लेकिन जो मिलावटी दूध होता है उसमें क्या होता है, डॉप्ड कर देते हैं आप लोग, उसमें मिलावट कर देते हैं with suitable impurity to increase its to its increase its impurity. It's called extrinsic semiconductor semiconductor. मतलब यहाँ पे ये हुआ, डॉप्ट करने का मतलब होता है उसमें डालना, क्या डाल, क्या डालते हो आप लोग, इंप्योरिटी को उसमें कर देते हो, डोपिंग कर देते हो इंप्योरिटीज की। ठीक है, तो ये चीजें होती है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, मिलावट करते हैं। अब मिलावट से फायदा है कि नुकसान है? फायदा भी है नुकसान भी है। फायदा किसको है? बेचने वाले को। नुकसान किसको है? खरीदने वाले को। लेकिन यहाँ पर केस थोड़ा सा उल्टा है। जो लेने वाला है, जैसे दूध का हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, दूध जो लेता है भैया, जिसमें पानी मिला हुआ होता है बहुत सारा, तो उसको फायदा नहीं है क्या? फायदा है। मान लो उसको क्या करना है, बहुत सारे लोगों के लिए चाय बनानी है, उसके पास पैसे कम है, तो वो कर सकता है, दूध मिला सकता है, क्या दिक्कत है? तो ऐसा मत सोचा करो कि भैया हमको तो अच्छा ही चाहिए दूध। नहीं भैया, आपको कंडीशन के हिसाब से चलना पड़ता है। आई बात समझ में? तो ये चीजें हैं समझने के लिए। बाकी जो रियलिटी है वो ये है कि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर जो होता है वो अपनी प्योर स्टेट में होता है। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर जो होता है वो उसमें डोपिंग की हुई होती है, किसकी? सुटेबल इंप्योरिटी की। अब इंप्योरिटी का मतलब ये नहीं कुछ भी मिला दो इसमें धूल मिट्टी, नहीं भैया, कुछ स्पेशल अमाउंट, कुछ स्पेशल चीजें होती है वही मिलाई जाती है, सुटेबल इंप्योरिटी इसमें मिलाई जाती है। यहाँ पे आप लोग इंप्योरिटी को हटा के कंडक्टिविटी कर लेना, to increase its conductivity, okay, ऐसा कर लेना। यहाँ पे कंडक्टिविटी आएगा, इट्स इंप्योरिटी नहीं आएगा, कंडक्टिविटी आएगा। तो आपसे क्वेश्चन इस तरीके से नहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछेंगे कि write the difference between intrinsic and extrinsic semiconductor. दिखाते हैं आपको।
आईएमपी क्वेश्चंस कहाँ पर हैं, आपसे इस तरीके से पूछेंगे वो लोग। ये देख रहे हो पाँचवें नंबर का question, write the difference between intrinsic and extrinsic semiconductor, ये आएगा आपसे, ये पूछेंगे वो लोग इस तरीके से। तो आपको तीन डिफरेंस तो याद करने ही करने हैं, आपको तो हम ज्यादा करवाएँगे। कहाँ गया चैप्टर सेमीकंडक्टर, ये रहा। तो चलो याद करें, पहला तो सबको याद हो गया कि इंट्रिंसिक जो होता है प्योर सेमीकंडक्टर होता है, ये होता है इंप्योर सेमीकंडक्टर, ये होता है प्योर सेमीकंडक्टर, ये होता है इंप्योर सेमीकंडक्टर। अब एक कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा क्लियर करवाना पड़ेगा, उसके बाद आपको ये जो ये वाला पॉइंट है इसको आपको समझाना पड़ेगा, तब जाके आपको इस, ये पॉइंट समझ में आएगा। देखिए आ, होता क्या है, आपको हमने बताया था कि यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। थोड़ी देर के लिए मान के चलो कि अगर ये इलेक्ट्रॉन जो है, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहा है, ये मान लो भाग गया, तो यहाँ पे क्या जनरेट होगा? आप बोलोगे कि भैया चला गया तो कुछ भी नहीं बचेगा, यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, बचेगा कुछ ना कुछ, यहाँ पे होल बचेगा, एक होल, एक होल बन जाएगा। यहाँ पे क्या बन जाएगा? होल बन जाएगा। आई बात समझ में, इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं तो होल बच जाते हैं हमारे पास, होल, ठीक है। ये देखो इस तरीके से। तो बस यही कॉन्सेप्ट था जो आपको बताना था। जैसे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन गया तो यहाँ पे होल बन गया, देख रहा है आप लोग, यहाँ पे ये, ये यहाँ पे बीच में चला गया। तो यही होता कॉन्सेप्ट। तो बस यही चीज आपको यहाँ पे हम समझाएँगे अच्छे से, ताकि आपको लंबे समय तक ये चीजें याद रहे। Density of electron is equal to the density of hole. Intrinsic semiconductor में क्या होता है, जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उतने ही होल होते हैं, लेकिन एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे होल और साथ में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बराबर नहीं होती है। तो क्या दो पॉइंट आपको याद हुए? पहला पॉइंट है प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं या इम्प्योर होते हैं। दूसरी बात यह हुई कि यहाँ पे होल की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है, यहाँ पे बराबर नहीं होती है। दो पॉइंट हमको याद हुए। एक लास्ट वाला पॉइंट जरा देखो तो आप लोग, इंप्योरिटीज का जो लास्ट, जो हमारा पांचवा पॉइंट है वो देखो आप लोग, बहुत ईजी है। यहाँ पे नो इंप्योरिटी, यहाँ पे इंप्योरिटी होती है। अब आपसे पूछेंगे कि भैया स्पेशल, हमने बोला था ना कि स्पेशल इंप्योरिटी डालेंगे यहाँ पे, हर कोई नहीं डालेंगे, धूल मिट्टी नहीं डालेंगे हम लोग। तो वो जो इंप्योरिटी है वो दो प्रकार की होती है, एक ट्राइवेलेंट, एक पेंटावेलेंट। ट्राइवेलेंट मतलब जिसकी तीन वैलेंसी होती है, और एक होता है पाँच, तीन और पाँच, तीन और पाँच वाले ही हम लोग यहाँ पे मिलाने वाले हैं, ठीक है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना बहुत जरूरी है। अगर ये चीजें ये याद होगी ना तो अगला जो क्वेश्चन है आपका वो आस, आसानी से हो जाएगा आपका, एक और क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, एक क्वेश्चन करने से एक क्वेश्चन ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन कौन सी इंप्योरिटी होती है? ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट। अभी आपसे पूछेंगे, अभी मैं आपसे पूछने वाला हूं कि बताओ कौन कौन सी इंप्योरिटी आपको पढ़ाई थी। ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट। यहाँ पे कौन सी होती है? क्या बोलोगे? यहाँ पे कोई सी भी नहीं होती है, नो इंप्योरिटी। तो एक दो तीन याद हो गया। चौथा पॉइंट आपके लिए, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, अब भैया यहाँ पे जो कंडक्टिविटी थी वो कैसी थी, कम थी। यहाँ पे आपने मिलावट कर दी तो यहाँ पे कंडक्टिविटी कैसी हो जाएगी, ज्यादा। क्योंकि हम लोग मिलावट क्यों करते हैं, हमारा फायदा होगा तभी तो मिलावट करेंगे। हम दुकानदार हैं, ये मान के चलो हम दूध के दुकानदार हैं, आपको दूध बेचना है तो आपका जो फायदा होगा बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, फायदा बढ़ेगा। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इज हाई, यहाँ पे कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, इसलिए तो करते हैं हम लोग इंप्योरिटी मिलाते हैं इसके अंदर। ये जो होता है डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर, ये किस पे डिपेंड करता है भैया, आपको बताया था ना जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो टेम्परेचर पे डिपेंड करते हैं। ये किस पे डिपेंड करेगा, ये भी सेमीकंडक्टर है तो टेम्परेचर पे तो डिपेंड करेगा ही करेगा, लेकिन साथ में अब ये इंप्योरिटी के ऊपर भी डिपेंड करने वाला है। नहीं आया समझ में? फिर से सुनो, ये टेम्परेचर पे करेगा, लेकिन आपने इसमें इंप्योरिटी मिला दी तो ये अब टेम्परेचर और, और हमारे इंप्योरिटी दोनों के ऊपर डिपेंड करेगा। चलो एक बार और रिवाइज, एक बार और रिवाइज करवाना है, फिर आपकी बारी है। यहाँ पे आएगा प्योर सेमीकंडक्टर, यहाँ पे आएगा इंप्योर, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और होल्स की संख्या बराबर होती है, यहाँ पर बराबर नहीं होती है। यहाँ पर कंडक्टिविटी कम होती है, यहाँ पे ज्यादा होती है। ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ये टेम्परेचर और साथ में इंप्योरिटी दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे कोई भी इंप्योरिटी नहीं होती है, यहाँ पर दो प्रकार की इंप्योरिटी होती है। इंप्योरिटी नंबर वन होती है ट्राइवेलेंट, दूसरी होती है पेंटावेलेंट। चलो अब आपकी बारी है, किसको तीन पॉइंट याद हुए सुनाओ, तीन पॉइंट, पांच में से तीन बता दो कोई से भी।
सर प्योर सेमीकंडक्टर होता है
हाँ।
इंट्रिंसिक वाला और एक्सट्रिंसिक होता है इम्प्योर सेमीकंडक्टर और इंट्रिंसिक में इम्प्योरिटीज नहीं होती सेमी एक्सट्रिंस एक्सट्रिंसिक में अ, होती हैं ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट।
हम्म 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 वेरी गुड। और
सर और अ, sir उसकी
Sir number of electrons equal to the number of holes और उसमें आएगा number of electrons is not equal to the number of hole.
Depend depend on temperature.
Very good. हाँ
एक्सट्रिंसिक में depend on temperature as well as impurities, amount of impurity.
हाँ हाँ दोनों सही है। एक तो आप सभी सभी भूल गए यार, ये वाला तो आपने किसी ने बोला ही नहीं।
Sir इसमें सर एक पॉइंट और लिख सकते हैं अपन फर्मी एनर्जी लेवल वाला सर प्योर प्योर में और इम्प्योर में फर्क।
हाँ वो इतना डीप में मत जाओ अभी आप, क्योंकि यहाँ तो हमें सबसे पहले बेसिक चीज़ें कवर करनी है। आपको सिर्फ पाँच पॉइंट है, पाँच में से आप एग्जाम में अगर तीन नंबर में आए तो तीन लिख के आ जाना, और चार में आए तो चार लिख के आ जाना, बाकी दो नंबर में तो मुश्किल है यहाँ से आना। और एक पॉइंट ये याद रखना कि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी कम होती है, यहाँ पे ज़्यादा होती है। चलो भैया इतना सा था, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्वेश्चन से क्वेश्चन बनेगा। अब आप लोग बोलेंगे कि एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर हमको समझ में आया कि भैया यहाँ पे इंप्योरिटी होती है, और दो प्रकार की होती है, ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट। अच्छा तो ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट ये क्या चीजें हैं, इससे बनेगा एक क्वेश्चन और कि difference between P and N type semiconductor, P and N type semiconductor, इनमें क्या अंतर है। फिर से ध्यान से सुनना, कंडक्टर सेमीकंडक्टर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है इंट्रिंसिक और एक एक्सट्रिंसिक। अब ये जो एक्सट्रिंसिक है ये फिर से दो प्रकार के होते हैं, एक्सट्रिंसिक जो होता है ये दो प्रकार के होते हैं मिलावट के हिसाब से। तो कौन कौन से होते हैं दो प्रकार के? एक होता है पी टाइप का, एक होता है एन टाइप का। पी का मतलब होता है पॉजिटिव एक तरीके से, एन का मतलब होता है नेगेटिव। अच्छा, ये तो हमें समझ में आ गया। पी से आप लोग, पी जो होता है हमारे पास यहाँ पर ग्रुप नंबर तीन मतलब ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी होती है। ऐसे याद करना कि पी जो पी टाइप का जो सेमीकंडक्टर है वहाँ पे ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी होती है, यहाँ पे पेंटावेलेंट इंप्योरिटी होती है एन टाइप में। अब देखो इससे याद करना कि पी मतलब पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब यहाँ पे जो होल्स हैं, होल्स की संख्या ज़्यादा रहेगी, जैसे ये जो फोर्थ पॉइंट है वो देखना, होल्स की संख्या ज़्यादा रहेगी और हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन की संख्या कम रहेगी। यहाँ पे नेगेटिव बनाना है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा कर दो और होल्स की संख्या कम कर दो। एक एक एग्जाम्पल याद कर लेना, बोरोन इसका एग्जाम्पल है क्योंकि बोरोन की तीन तीन वैलेंसी होती है। नाइट्रोजन, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है नाइट्रोजन, वैसे तो ये भी तीन ही शो करता है लेकिन इसकी पांच वैलेंसी कम हो सकती है, नाइट्रोजन ग्रुप की पांच वैलेंसी हो सकती है। तो नाइट्रोजन का भी एग्जाम्पल याद रखना पांच में, और तीन में याद रखना बोरोन का, ठीक है। तो बोरोन एक, आप एक काम करना, इसको दो पॉइंट में बना देना। पहले तो लिख देना कि भैया पी टाइप जो होता है इसमें थर्ड ग्रुप की इंप्योरिटीज होती है, यहाँ पे फिफ्थ ग्रुप की इंप्योरिटी होती है। फिर नीचे वाले पॉइंट में लिखना सेकंड नंबर में कि एग्जाम्पल होता है boron, boron is an example of P type semiconductor. इसमें लिखना नाइट्रोजन जो जो है हमारा वो एन टाइप सेमीकंडक्टर है। एक जो बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, हम चाहेंगे आप ना करें, वो क्या करते हैं, पी का मतलब होता है पेंटावेलेंट, ऐसा मान के चलते हैं वो लोग, और पेंटावेलेंट को यहाँ पे घुसा देते हैं। ऐसा मत समझना, पी मतलब पॉजिटिव, एन मतलब नेगेटिव। आया समझ में? ये गलती बहुत सारे बच्चे करते हैं, पी मतलब समझ लेते हैं पेंटावेलेंट, और पेंटावेलेंट में यहाँ पे घुसा देते हैं सब कुछ। ये गलती मत करना। तो तीन पॉइंट आपको याद करने हैं, जिसमें से आपने लगभग दो से तीन पॉइंट तो याद कर ही लिए। एक तो ये याद हो गया, एक बोरोन वाला एग्जाम्पल याद हो गया, एक होल्स का बता दिया आपको कि होल्स की संख्या यहाँ पे ज़्यादा होती है। In P type semiconductor majority charge carriers are holes and minority charge carriers are electron. होंगे दोनों, ऐसा मत सोचना कि ये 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 होंगे, इसमें दोनों होंगे, लेकिन ज़्यादा कौन होंगे, इसमें होल्स ज़्यादा होंगे, इसमें इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन्स को हम बोलते हैं मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स, क्योंकि चार्ज को वही तो लेके जाते हैं। इलेक्ट्रॉन जिसके पास चार्ज होता है, चार्ज किसके पास होता है, होल्स के पास चार्ज थोड़ी ना होता है, चार्ज किसके पास होता है, इलेक्ट्रॉन के पास होता है यहाँ पे इस केस में, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी और क्या है, P type semiconductor is positive type, हाँ ये लिख सकते हो, ये तो बहुत ही आसान है। P type is a positive type semiconductor, ये जो होता है ये नेगेटिव टाइप सेमीकंडक्टर होता है। ये मत लिखना it means it its deficiency of one electron is required, it means one electron is required, excess of one electron is required, ये मत लिखना। आप तो इतना लिख देना पी मतलब पॉजिटिव, एन मतलब नेगेटिव, तो चार पॉइंट आपके तैयार हो जाएंगे, ठीक है। पांच पॉइंट हमने लिखे हैं, लेकिन चार तो आपको याद होने ही चाहिए, ठीक है। बाकी लिखना आपको तीन ही है।
भैया जो फोर्थ नंबर वाला पॉइंट है,
हम्म
तो इसको अपन दो पार्ट में भी तो कर सकते हैं, जैसे एन पी टाइप सेमीकंडक्टर पहले मेजोरिटी चार्ज वाला लिख देंगे और फिर दूसरा पॉइंट बना के माइनॉरिटी चार्ज वाला लिख देंगे।
हाँ ये कर सकते हो, बहुत अच्छी बात बताई इन्होंने, ऐसा भी कर सकते हो। देखो ये ये होता है दिमाग लगाना, ऐसा आप लोग दिमाग लगा सकते हो, लेकिन ये जो ये जो पॉइंट्स हैं ये इजी पॉइंट्स हैं, तो आप अगर एग्जाम में आ जाए और आपको आते हैं तीन पॉइंट पहले से तो लिख देना, अगर बीच में भूल जाओ तो ये वाले ट्रिक अप्लाई कर देना कि इसको तोड़ लेना दो पार्ट में। ये तब करना जब आपको याद ना आए, तो ये कर सकते हो। ओके, सो अच्छी ट्रिक है ये भी कि इसको हम लोग दो पार्ट में तोड़ लेते हैं, तो आपके पॉइंट्स और बढ़, बढ़ जाएंगे एक तरीके से। तो देखो कितने याद हो गए, इंट्रिंसिक भूल तो नहीं गए। इंट्रिंसिक बताता है प्योर और इम्प्योर को, और ये जो बताता है ये इम्प्योर को ही बताता है, लेकिन कौन कौन से इम्प्योर दो प्रकार के होते हैं, एक एक होता है हमारे पास तीन वाला, एक होता है पांच वाला। तीन वाले को हम लोग बोलते हैं ट्राइवेलेंट, इसको बोलते हैं पेंटावेलेंट। ठीक है, चलो तो पूछते हैं आप लोगों से, बताइए भैया डिफरेंस क्या क्या होता है पी और एन टाइप सेमीकंडक्टर में।
P type semiconductor trivalent semiconductor भी कहा जाता है।
हम्म
और एन टाइप को पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी कहते हैं।
सेमीकंडक्टर पेंटावैलेंट।
और P type due form due to doping, doping के कारण बनता है। Three group element first boron.
हम्म
और ये एन टाइप नाइट्रोजन था पहला।
वेरी गुड, नाइट्रोजन। हम्म और कुछ?
और पी टाइप सेमीकंडक्टर पॉजिटिव था और एन टाइप सेमीकंडक्टर नेगेटिव।
हम्म हम्म
और इतना ही याद है।
पी टाइप में मेजोरिटी होल्स की रहती है और माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन की रहती है, और एन टाइप में मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन की रहती है, माइनॉरिटी होल्स की रहती है।
अरे वाह यार, अच्छा बताया आप सभी लोगों ने, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बहुत शानदार आपने जवाब दिए। बस यही है यार, फिजिक्स में लोग ऐसे ही डरते हैं कि फिजिक्स मुश्किल है, ये है वो है, कुछ भी नहीं है फिजिक्स, करते जाओ बस। चलो तो आया समझ में। चलो अब यहाँ से क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग, P N P N junction diode. P मतलब पॉजिटिव, एन मतलब नेगेटिव। पी में संख्या ज़्यादा किसकी होगी भैया? होल्स की। एन में ज़्यादा संख्या किसकी होगी? इलेक्ट्रॉन की। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे जो बनाने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग इस तरीके से बनाएंगे कि यहाँ पे सिर्फ होल्स होंगे, यहाँ पे होंगे हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स। आता है question P N junction diode, आप लोग देख लो कितना तैयार कर लिया आपने क्वेश्चंस। अगर आपने जहां से भी पढ़ाई करी अभी तक, वहां से इतना सारा नहीं करवाया होगा, उम्मीद है हमारी ये कि एक दिन में इतना सारा तो नहीं हुआ होगा जो हमने करवा दिया आप लोगों को। ठीक है, तो यही चीज़ें हैं कि अगर आप लोग स्मार्ट वर्क करते हो ना, सब कुछ संभव है। नब्बे परसेंट हम लोग टारगेट लेके चलेंगे, आप लोग खुद बोलोगे कि हाँ नब्बे परसेंट की हमारी तैयारी हुई है। चलो देखो यहाँ पे बातें नहीं करेंगे अब ज़्यादा। तो ये तैयार हुआ आपका, ये पाँच पॉइंट आता था पहले, लेकिन अब नहीं आएगा पाँच पॉइंट। तो difference between N type and P type semiconductor याद कर लिया आपने, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर याद हो गया आप सभी को।
अब हम लोग ये क्वेश्चन उठाएंगे, उसके बाद लास्ट क्वेश्चन उठाएंगे रेक्टिफायर का, ठीक है। इसके साथ ये वाला तैयार कर लोगे ना तो ऑटोमेटिक ये वाला भी तैयार हो जाएगा, ठीक है। और इस, इसको कर लोगे तो ऊपर वाला भी तैयार हो जाएगा। अरे हाँ यार, सारे हो जाएंगे आपके तो। चलो तो आ जाओ फिर से यहाँ पे, इसका शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कर देंगे आपको, देख लेना वहाँ पे। ये देखो रेक्टिफायर क्या होता है, ये भी आएगा, फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है, ये सब आने वाले हैं अभी, तो इजीली समझ में आ जाएगा।
हेलो सर।
हाँ
सर अगर जैसे पी टाइप एन टाइप को वो डिफरेंस में ना पूछ के वो एक्सप्लेन में पूछे तो अपन चार्ट बना सकते हैं ऐसे ही।
हम्म, अगर हाँ ऐसे पूछ ले तो ऐसे बना देना, लेकिन अभी तक एमपी बोर्ड में पिछले बारह सालों में ये जो क्वेश्चन है इसी तरीके से आया हुआ है, एन टाइप और पी टाइप में डिफरेंस।
ठीक है सर।
हम्म, चलो तो उसके बाद हम लोग कहाँ पे थे, अगले टॉपिक पे मूव करते हैं जो कि हमारे पास है पीएन जंक्शन डायोड। बहुत सरल है कॉन्सेप्ट, आप सभी के क्लियर है, मतलब आप हमारी गाड़ी तेजी से भागेगी। पीएन जंक्शन डायोड, तो पीएन जंक्शन डायोड बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है भैया, यहाँ पे पी भी होगा एन भी होगा, बस खत्म यहाँ पे। और क्या, PN junction diode is an interface और of a boundary between two semiconductor material name P type N type. तो जो पीएन जंक्शन डायोड एक ऐसा मटेरियल है जिसमें क्या होता है, एक तरफ तो पी भरा होता है, मतलब हमारे पास आ, होल्स भरे हुए होते हैं, एक तरफ हमारे पास नेगेटिव चार्ज भरा हुआ होता है, बीच में इनके बीच में क्या होती है, बाउंड्री होती है, एक बाउंड्री होती है बिटवीन टू सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। अच्छा अगर आपसे पूछ ले कि बताओ इसमें कितने सेमीकंडक्टर है, तो आप लोग क्या बोलोगे, इसमें दो सेमीकंडक्टर है, ये भी सेमीकंडक्टर है, ये भी सेमीकंडक्टर है, ओके। तो ये हमारा एक बन गया इंटरफेस, ठीक है, ये बन गया हमारा ढांचा। इसको बोलते हैं हम लोग depletion, depletion region, depletion region, इसको बोलते हैं डिप्लेशन रीजन, ठीक है। अब आपको समझाते हैं क्या चीज़ है। देखो यह समझना, यहाँ पे पॉजिटिव थे तो नेगेटिव कहाँ गए, यहाँ के नेगेटिव यहाँ पे आ गए सारे एक जगह पर। यहाँ पर अगर यहाँ पर नेगेटिव भी थे साथ में पॉजिटिव भी थे, तो पॉजिटिव सब भग के यहाँ पे आ गए, इसलिए यहाँ पे होल होल बचे, यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव बचे, ऐसा समझ लेना आप लोग। ये डायग्राम बना के आना पीएन जंक्शन डायोड में, ये डेफिनेशन लिख के आनी है। अच्छा बड़ा डायग्राम बना के आना आप लोग, है ना, इसी कंजूसी मत करना वहां पे। यहाँ पे आप बताना एम्प्टी होल्स, यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स। देखो एक डायग्राम सीख गए तो दूसरा डायग्राम बहुत आसान है, वही तो है ही है। चलो तो कहाँ थे हम लोग। अब पीएन जंक्शन डायोड दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फॉरवर्ड बाइजिंग, एक होता है रिवर्स बाइजिंग। अब आप लोग देखोगे तो आपको लग रहा होगा फिर से इतना पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ दो तीन वर्ड बताएंगे आपको, इतने में सब समझ में आ जाएगा। देखो फॉरवर्ड बाइजिंग का मतलब होता है फॉरवर्ड कर देना, फॉरवर्ड मतलब भगाना, इसको इधर इसको इधर, ठीक है, इनको धकाना एक तरीके से, फॉरवर्ड करना, बोलते ना मैसेज फॉरवर्ड कर दे भाई मेरे पास, तो इसका मतलब क्या हुआ, वहां से मैसेज को यहाँ भगा दिया आपने, ठीक है। तो हम इनको धकाएंगे इधर से, तो इधर से धकाने के लिए क्या चाहिए, ये है पॉजिटिव, पॉजिटिव कब भागेगा, जब इधर से भी पॉजिटिव आएगा। तो जब आप लोग क्या करते हो, पी को पी से कनेक्ट कर देते हो तो यहाँ से प्रेशर लगेगा, क्योंकि पी और पी एक दूसरे को रिपल करते हैं, तो बस इसको बोलते हैं फॉरवर्ड बाइजिंग। नेगेटिव में क्या होता है, मतलब रिवर्स में क्या होता है, रिवर्स मतलब उसको बुलाना वापस। तो अगर आप लोग क्या करते हो, पॉजिटिव को नेगेटिव से कनेक्ट करते हो। इस बार हमने यहाँ पर एन टाइप बनाया है, ठीक है, तो समझ गए होंगे आप लोग। यहाँ पर ऐसा देख लो, ये पॉजिटिव था पी टाइप, इसको हमने किससे कनेक्ट कर दिया, नेगेटिव से कनेक्ट कर दिया, तो इसको बोलते हैं रिवर्स बाइजिंग। बस हो गया खत्म, और क्या। तो फॉरवर्ड बाइजिंग का मतलब होता है जब आप लोग पी साइड को पी टर्मिनल से कनेक्ट करते हो, पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हो, तो फॉरवर्ड बाइजिंग बन जाती है। और अगर आप लोग पॉजिटिव को नेगेटिव से कनेक्ट करते हो, नेगेटिव को पॉजिटिव से करते हो, इसको बोलते हैं रिवर्स बाइजिंग। अब आएगा आपका दिमाग का खेल पूरा, दिमाग का खेल है अब पूरा। अब आपको समझ में आना चाहिए, अगर इसको हम धकाएंगे तो ये जो रीजन है ये छोटा होगा कि बड़ा होगा, इधर से भी धकाएंगे इधर से भी धकाएंगे, ठीक है, तो ये क्या होगा, छोटा होगा। तो width of the depletion layer क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। किसमें हम लोग बात कर रहे हैं फॉरवर्ड बाइजिंग की, तो यहाँ पर डिप्लीशन रीजन जो होगा हमारा वो छोटा होता जाएगा। इसके बाद रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस जिसको आता है, चलो एक काम करते हैं, समझा देते हैं पहले रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का मतलब होता है रुकावट, रेजिस्टेंस का मतलब होता है रुकावट। मतलब ये जो है हमारा डिप्लीशन रीजन, यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा बहुत सारा, लेकिन अगर हम लोग इसको दबा देंगे इधर से भी इधर से भी, तो रेजिस्टेंस क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, रुकावट कम होगी, यहाँ से यहाँ तक जाने में रुकावट कम होगी। जितना बड़ा एरिया होता है ना उतने ही ज़्यादा वहाँ पर रुकावट होती है, ठीक है। तो रुकावट क्या होगी, रुकावट कम हो जाएगी। उसके बाद पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब होता है दो पॉइंट के बीच में होता है। पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा दो पॉइंट के बीच में होता है। अब आपने पॉइंट ही छोटे छोटे कर दिए तो क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है भैया, इसको खींच रहे हो इधर से इधर से खींच रहे हो, तो डिप्लीशन रीजन जो होगा हमारा वो कैसा हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद जो हमारा रेजिस्टेंस होगा वो क्या हो जाएगा, वो भी बढ़ जाएगा। उसके बाद जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, अरे भैया पॉइंट आपने दूर दूर कर दिए तो अब क्या होगा, यहाँ से पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ेगा। आई समझ में? अब बताओ आपको क्या मुश्किल लग रहा है इसमें? अब आप लोग सोचोगे यार इतना सारा हमने एक बार में याद कर लिया। जी हाँ, आपने एक ही बार में इतना सारा याद कर लिया। फॉरवर्ड बाइजिंग का मतलब ये देख लो एक बार और समझो। फॉरवर्ड बाइजिंग मतलब आपको पी को पी से कनेक्ट करना है। If the positive terminal of the battery, battery का पॉजिटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट हो जाए, connected to the P type, sorry, if the positive terminal of the battery is connected to the P type and P type से कनेक्ट हो जाए, और negative terminal of the battery connected to the negative terminal to the N, negative terminal N से कनेक्ट हो जाए, तो इसको हम लोग बोलते हैं कौन सा, फॉरवर्ड बाइजिंग। बाइजिंग मतलब होता है कनेक्शन, बेजिंग बोलते हैं कुछ लोग, कुछ भी बोल दो, बोलने में क्या है। और रिवर्स का मतलब क्या होता है, इसका उल्टा लिख देना। हो गया सभी को याद? बताइए, देख लो एक बार, लिख दोगे परीक्षा में, लिख के आ जाओगे? रिप्लाई तो दो।
Yes sir.
हम्म,
Yes sir.
Yes sir, ये क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा सर?
अच्छा, अच्छा क्वेश्चन है आपका, कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोग देख लो। डिफाइन पी, देखो एक ऐसे पूछ लेंगे आपसे, define P and N type semiconductor, तो आप लोग वो लिख देना पी और एन में क्या डिफरेंस होता है।
Explain PN junction diode with the circuit of forward biasing और रिवर्स बाइजिंग करके बताओ, तो ये तैयार हो गया क्वेश्चन आपका, ऐसा पूछ लेंगे। या फिर पूछ लेंगे बताओ पीएन जंक्शन डायोड क्या होता है, इसकी डेफिनेशन लिखो, डायग्राम बनाओ, उसके बाद इसको आप लोग फॉरवर्ड बाइजिंग में कनेक्ट करके बताओ हमें। इसके बाद आपसे ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि फॉरवर्ड बाइजिंग और रिवर्स बाइजिंग में अंतर क्या होता है। तो देखो कितने सारे क्वेश्चन तैयार हो गए आपके, ये भी तैयार हो गया, ये भी तैयार हो गया, ये वाला भी तैयार हो गया।
सर डायग्राम भी बनाना पड़ेगा।
हाँ डायग्राम भी बनाना पड़ेगा आपको, डायग्राम से तो समझाओगे, और डायग्राम के बिना आपको समझ में नहीं आएगा। डायग्राम सबके सेम ही है एक तरीके से, बस छोटा छोटा करेक्शन होगा यहाँ पे कि पॉजिटिव पॉजिटिव से पॉजिटिव नेगेटिव से, बस इतना सा चेंज आएगा, बाकी सब सेम है। ये याद कर लेना सभी लोग, ये यहाँ पे भूल जाओगे आप लोग। इसको बोलते हैं width of the depletion layer, इसको बोलते हैं इफेक्टिव रेजिस्टेंस, इसको बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। ऐसे याद करना आप लोग।
Yes sir.
भैया हमको क्या क्या बतानी है, डिप्लेशन लेयर बतानी है, रेजिस्टेंस बतानी है और पोटेंशियल बताना है। डिप्लेशन लेयर बतानी है, रेजिस्टेंस बताना है, पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। विड्थ मतलब यहाँ पे विड्थ, उसके बाद रेजिस्टेंस बताना है, रुकावट इसमें क्या आएगी, इसके बाद दो पॉइंट बताना है, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। इसके ये जो नोट्स हैं ये हमारे MP Board Education ऐप के ऊपर डले हुए हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो वहाँ से भी आप लोग देख सकते हो। बाकी हमने एक पीडीएफ प्रोवाइड करी थी आपको, वहाँ पे भी आपको ये मिल जाएंगे। कहीं से भी पढ़ लो यार, सभी चीज़ें सेम ही हैं। आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए ना एक बार, तो कहीं से भी पढ़ लो। अब एबीसीडी मान लो आपको पढ़नी होती है, आप बच्चे छोटे से बच्चे होते, तो एबीसीडी के लिए आप लोग कौन सी वेबसाइट देखते हैं? अरे कोई सी देख लो, एबीसीडी तो सेम ही है, बस यही चीज़ें हैं। पीएन जंक्शन डायोड ऐसा थोड़ी है किसी वेबसाइट पर अलग होगा किसी पे अलग होगा, कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा भैया।
एक बार वो पोटेंशियल डिफरेंस वाला बता दीजिए।
अच्छा ठीक है, देखो पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब यहाँ पे ये होता है पोटेंशियल में डिफरेंस आ जाना, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा दो पॉइंट के बीच में होता है, ध्यान रखना। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, माइनस करना। आप एक नंबर में से कैसे माइनस करते हो, आपको दो नंबर चाहिए तभी आप लोग माइनस कर सकते हो। तो दो पॉइंट के बीच में निकलता है पोटेंशियल डिफरेंस। एक बार पोटेंशियल डिफरेंस निकल गया, उसके बाद हम लोग बता सकते हैं कि कितना करंट यहाँ से बनेगा। लेकिन अभी हमारी बात कहाँ से चल रही है, पोटेंशियल डिफरेंस पे चल रही है। तो पोटेंशियल डिफरेंस के लिए दो पॉइंट चाहिए। आपने बोला कि भैया पॉइंट को हम लोग पास पास ले आएंगे तो डिफरेंस कैसा आएगा, छोटा आएगा। आपने बोला कि भैया जो हमारे पॉइंट्स उनको दूर दूर ले जाएंगे तो क्या आएगा, डिफरेंस बड़ा आएगा। बस इतना सा है। अब यहाँ पे हमारी जो डिप्लीशन लेयर है उसकी विड्थ इंक्रीज हो गई है, तो पोटेंशियल डिफरेंस मतलब माइनस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, बड़ा आंसर आएगा। आया समझ में?
Yes sir.
Okay, अब हमारे पास क्वेश्चन आता है बहुत प्यारा सा, रेक्टिफायर। रेक्टिफायर रेक्टिफायर एक डिवाइस है। क्या है? एक डिवाइस है। क्या डिवाइस है वो समझाते हैं आपको। A rectifier is a device that converts an oscillating two directional alternating current into a single directional direct current. आप सभी को पता है करंट कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के करंट होते हैं, एक एसी करंट, एक डीसी करंट। हमारे घरों में जो करंट आता है, ठीक है, डीपी से जो करंट आता है ना हमारे घरों में, ट्रांसफार्मर से जो करंट आता है उसको बोलते हैं एसी करंट। और जो हमारी बैटरी जो होती है, सेल जो होता है छोटा सा, उसमें जो करंट होता है उसको बोलते हैं डीसी करंट। अच्छा, आपने सुना होगा करंट का हाथ लगाने से डेथ हो सकती है। सुना है आपने सभी ने? लेकिन आपने ये चीज़ तो देखी है कि जो छोटे मोटे सेल होते हैं उनका आप हाथ लगाते हो तो बिल्कुल भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है।
Yes sir.
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो सेल होता है ना उसमें होता है डीसी करंट। डीसी करंट हमारे लिए नुकसानदायक नहीं होता है, नुकसानदायक होता है हमारा एसी करंट, क्योंकि इसमें क्या होता है, दो डायरेक्शन होती है, पॉजिटिव नेगेटिव, और जब पॉजिटिव नेगेटिव आ जाते हैं ना तब जाके हमें लगता है झटका, बाकी एक डायरेक्शन में कोई झटका नहीं लगता है आपको, ठीक है। तो डायरेक्शनल, सिंगल डायरेक्शनल करंट को बोलते हैं डीसी करंट, और एसी मतलब अल्टरनेटिंग करंट जो होता है हमारे पास वो होता है एसी करंट।
वो जनरेटर वगैरह में डीसी रहता है तो उनसे नहीं लगता क्या?
जनरेटर कौन सा है? एसी जनरेटर डायनेमो जो बोल रहे हो उसकी बोल रहे हो क्या? तो एसी डायनेमो में दोनों करंट बनते हैं।
नहीं सर वो वो लाइट वाला जनरेटर।
देखो जहां पर भी कॉन्सेप्ट आता है किसका, डायरेक्शन का, दो डायरेक्शन होगी, वहां पे आपको करंट लगेगा ही लगेगा। अभी आपने जो पढ़ा था ना एसी एसी डायनेमो, वो जनरेटर ही तो है आपका, वहां पे एसी एसी बनता है, समझ रहे हो? क्योंकि आपने दो डायग्राम बनाए थे। दो डायग्राम क्यों बनाए थे? क्योंकि आपने उसको रोटेट किया था, तब जाके एबीसीडी जो था उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई थी। ये है। चलो अब इतना डीप में नहीं जाते हैं, आपको समझा दिया कॉन्सेप्ट। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। हाँ, दो प्रकार के रेक्टिफायर होते हैं, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफायर, एक होता है फुल वेव रेक्टिफायर। समझाएंगे, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है। इतना समझ में आया कि रेक्टिफायर करता क्या है? ये क्या करता है भैया, एसी करंट को डीसी करंट में कन्वर्ट कर देता है, एसी करंट को डीसी करंट में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ पे देखो, ये था आपके पास कौन सा करंट, एसी करंट, दो डायरेक्शन है ना इसकी, पॉजिटिव नेगेटिव। इसको किस में कन्वर्ट कर दिया इसने, डीसी में कन्वर्ट कर दिया। तो ये होता है रेक्टिफायर का काम। चलो कॉन्सेप्ट समझते हैं, उसके बाद तो बहुत आसान है हमारे लिए करना। रिवाइज कर लेना आप लोग सभी, ये जो चीजें आपको पढ़ा रहे हैं ना आज, इनको घर जाके अच्छे से पढ़ना। एक बार यहाँ से हमारी जो पेन टैब है इसको कनेक्ट कर लेते हैं, काम कर रहा है नहीं कर रहा है ये, इसको वापस एक बार कनेक्ट करके देखते हैं। हम्म, चलो ठीक है। तो देखिए अभी आपने ट्रांसफार्मर पढ़ा था, ट्रांसफार्मर में कितनी कॉइल्स थी? दो कॉइल्स थी, एक कॉइल और दो कॉइल। यहाँ पे ज्यादा टर्न है, यहाँ पे कम टर्न है। ध्यान से सुनना, तो करंट यहाँ से कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। विश्वास ना हो तो क्या करो, यहाँ पे हाथ लगा के देख लेना, पता चल जाएगा, झटका लगेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ से करंट यहाँ पे आएगा, यहाँ से हमने करंट किसमें दिया था, इसमें दिया था, यहाँ से करंट यहाँ पे आया। अब सुनो, ये करंट जो आएगा वो कौन सा करंट होगा, एसी करंट होगा। हमें क्या चाहिए, हमको डीसी चाहिए, हमको चाहिए डीसी। तो हमने लगा दिया पीएन जंक्शन डायोड, इसको बोलते हैं पी, इसको बोलते हैं एन, पीएन जंक्शन डायोड लगा दिया। तो ये क्या करता है पीएन जंक्शन डायोड, अब एसी आया तो यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव, एक दो दो हमारी सर्कल चलेंगी, दो साइकिल चलेगी हमारी, एक पॉजिटिव इधर, एक बार पॉजिटिव यहाँ पे बनेगा, एक बार आ, यहाँ पे नेगेटिव बनेगा। तो पहली साइकिल में पॉजिटिव यहाँ पे बना, नेगेटिव यहाँ पे बना। चला भैया करंट, चलो भैया चलते हैं, यहाँ से चला तो यहाँ पे क्या आया भैया, पीएन आया। पीएन में देखोगे तो आप लोग ये फॉरवर्ड बाइजिंग है कि रिवर्स बाइजिंग है, जरा देखो तो पी किससे कनेक्टेड है, पॉजिटिव से कनेक्टेड है, मतलब ये है फॉरवर्ड बाइजिंग। तो क्या कर देगा भैया, मैसेज को ये क्या कर देगा, फॉरवर्ड कर देगा।
तो हमारे पास क्या बन जाएगा, जब ये पॉजिटिव आएगा तो ये इसको इस तरीके से बना देगा। चलो भैया हमको समझ में आ गया। अब दूसरी साइकिल चली, यहाँ पे बना नेगेटिव, यहाँ पे बन गया भैया पॉजिटिव, ठीक है। अब क्या होगा, फिर से चलेगी साइकिल, ये आया नेगेटिव, चलो भैया हम भी चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं। यहाँ पे कौन खड़ा हुआ है हमारा, पीएन जंक्शन डायोड खड़ा हुआ है, पीएन। पीएन क्या बोलेगा, चलो बताओ तो भैया तुम कहाँ से कनेक्टेड हो। इसने देखा है तुम तो नेगेटिव से कनेक्टेड हो, तुम तुम्हारे दुश्मन हो, तुमको तो रिवर्स करते हैं, रुको अभी। तो इसने कर दिया रिवर्स, तो बेचारा छोटा सा मुंह लेकर वापस आ गया। तो क्या हुआ, ध्यान से देखा आपने, नेगेटिव में कोई साइकिल नहीं बनी, नेगेटिव के टाइम पे कोई साइकिल नहीं बनी, इस नेगेटिव के साइड में कोई। फिर से पॉजिटिव आया, इस बार पॉजिटिव आया, इस बार कौन आया, नेगेटिव आया, यहाँ पे नेगेटिव आया। फिर से गया भैया चलो पॉजिटिव है हम तो, हम तो चलते हैं। फिर इसने देखा कि रुको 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 रुको, तुम्हारे पास कौन सा, तुम कौन सी साइड से कनेक्टेड हो। इसने बोला भैया हम पॉजिटिव साइड से कनेक्टेड है, तो ठीक है भैया आ जाओ तुम अंदर। ये आया अंदर और यहाँ से हमारे पास पॉजिटिव साइकिल बन गई, ठीक है, ये बन गई पॉजिटिव साइकिल। बस इस तरीके से करना है। तो आपने क्या सीखा यहाँ से, आपने ये सीखा कि यहाँ से एसी से डीसी में कन्वर्ट हो रहा है, बट प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि नेगेटिव तो कन्वर्ट हो ही नहीं रहा है। हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, एनर्जी का नुकसान हो रहा है, हमारी आधी एनर्जी तो ऐसी वेस्ट हो जाएगी। तो इसलिए इसको बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर। ये हाफ वे कर पाता है सिर्फ। ट्रांसफॉर्मर, इसमें आपको क्या क्या लिखना पड़ेगा वो देख लो। Half wave rectifier transformer AC to DC में ये कन्वर्ट करता है। हाफ वेव रेक्टिफायर में कितने डायोड होते हैं, सिंगल डायोड होता है, एक ही डायोड होता है हमारे पास। पीएन जंक्शन डायोड कितने होते हैं यहाँ पे, सिर्फ एक होता है, ठीक है, इतना सा आप लोग समझ लो। अब आप लोग समझो, half wave rectifier is defined as the type of rectifier that allows only one half cycle. ये सिर्फ एक हाफ साइकिल को चलने देता है, बाकी एक को ब्लॉक कर देता है। एक को क्या करता है भैया, एक साइकिल को ब्लॉक कर देता है। आया इतना समझ में? ओके भैया आ गया समझ में।
सर डायग्राम भी बनाना है।
हाँ डायग्राम बनाना है आपको, ये लिखना है और साथ में ये आपको डायग्राम बनाना है। आई समझ में? इतना लिखना और इतना डायग्राम बना देना, इसके आपको नंबर मिल जाएंगे पूरे। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है।
ओके।
अभी आपको वापस एक बार समझाएंगे, रिवाइज करवाएंगे, लेकिन आप लोग पहले ये समझो फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है। फुल वेव रेक्टिफायर, अब भैया यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे क्या है पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव, फिर से चला यहाँ पे, तो पहली साइकिल में यहाँ पे बन गया पॉजिटिव, यहाँ पे बन गया पॉजिटिव, यहाँ पे बन गया नेगेटिव। ये चला यहाँ पे पॉजिटिव, पॉजिटिव चला, तो ये क्या है, पीएन है हमारा। ये क्या चेक करेगा कि भैया तुम फॉरवर्ड में कनेक्टेड हो कि रिवर्स में कनेक्टेड हो। ये बोलेगा भैया हम फॉरवर्ड में कनेक्टेड है, हमको फॉरवर्ड करो। उसने बोला ठीक है जाओ भैया। तो यहाँ पे आया, देखो ये जो है ना हमारे पास रेजिस्टेंस जो लगे हुए होते हैं हमारे पास, रेजिस्टेंस का मतलब है यहाँ से आपको आपका आंसर मिल जाएगा, एक तरीके से आपको आउटपुट मिल जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, आउटपुट मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल चार्ज लगा सकते हो एक तरीके से। आप लोग यहाँ पे दो पॉइंट बनाओ, पूरा सिस्टम बना दो इसका पूरा, ठीक है। आप अपना चार्जर लाओ, चार्जर से कनेक्ट कर लो, मोबाइल चार्ज करो आराम से, ठीक है। लेकिन ये तो समझने की चीज़ें हैं, समझ में आई, ये आउटपुट पॉइंट्स हैं। तो जब पॉजिटिव यहाँ पे बना तो कोई दिक्कत नहीं आई। अब आया नेगेटिव यहाँ पे, यहाँ पे बन गया पॉजिटिव, तो अब क्या होगा, नेगेटिव आया कि भैया मेरे को जाना है यहाँ से, ये क्या बोलेगा, नहीं भैया आप नहीं जा सकते क्योंकि आप रिवर्स में कनेक्टेड हो। लेकिन पॉजिटिव जब इधर से जाएगा तो क्या बोलेगा कि हम तो जाएंगे, ये बोलेगा कि हाँ तुमको तो जाने देंगे, तो ये जाएगा और यहाँ से यहाँ चला जाएगा। मतलब इस बार नेगेटिव के केस में भी कोई दिक्कत नहीं आई, पॉजिटिव के केस में भी दिक्कत नहीं आई, नेगेटिव के केस में भी दिक्कत नहीं आई। नेगेटिव इधर से नहीं जाएगा तो, तो पॉजिटिव जो बना वो चला जाएगा इधर से। आई बात समझ में? ऐसा होता है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे एनर्जी का नुकसान नहीं होता है, यहाँ पे जो एनर्जी है पूरी बच जाती है हमारे पास। आई बात समझ में? तो यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव, तो ये इन दोनों को किस में कन्वर्ट कर दिया इसने, पॉजिटिव पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया। आई बात समझ में? ये होता है, यहाँ पे एनर्जी का नुकसान बिल्कुल नहीं होता है। यहाँ पे आपसे पूछेंगे कि बताओ कितने डायोड कनेक्टेड होते हैं, तो आप क्या बोलोगे, यहाँ पे दो डायोड कनेक्टेड होते हैं, एक वन एक टू, एक वन एक टू, ठीक है, दो डायोड कनेक्ट करते हैं। बीच में क्या करोगे, आपके आउटपुट सर्किट यहाँ पे बना देना। अब full wave rectifier is defined as the rectifier that converts complete cycle of AC into a pulsating DC, मतलब एसी से डीसी में ये कन्वर्ट कर रहा है। मेन चीज क्या है यहाँ पे, यहाँ पे दो आपको आ, क्या देखने को मिलेंगे, पीएन जंक्शन डायोड देखने को मिलेंगे। Unlike half wave rectifier the utilize only one half cycle of input AC, full wave rectifier utilize full cycle. तो यहाँ पे फुल साइकिल बनती, कुछ भी ब्लॉक नहीं करता ये। The lower efficiency of half wave rectifier can be overcome by the full wave rectifier. तो जो कमियां थी हाफ वेव में वो फुल वेव से पूरी हो गई। तो इससे फायदे और नुकसान भी आप लिख देना कि यहाँ पे आपको ज़्यादा खर्चा लगेगा क्योंकि आपको दो डायोड बनाने पड़ेंगे, ठीक है। और फायदा क्या मिलेगा आपको, फायदा ये मिलेगा कि अगर आप लोग ये लगा देते हो तो आपकी एनर्जी बच जाएगी। यहाँ पे फायदे नुकसान की बात कर लेते हैं, फायदा क्या मिलेगा, फायदा ये मिलेगा कि आपका खर्चा बच जाएगा, ठीक है, दो डायोड लगाने का खर्चा बच जाएगा। नुकसान क्या हुआ, नुकसान ये हुआ कि आपकी आधी एनर्जी तो ऐसी लॉस होगी। तो ये था हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर। अब आप लोग एक बार इसको समझाएंगे, उससे पहले आप लोग देख लो कितना आपने कवर कर लिया, पूरा चैप्टर खा गया आपने। ये देख लीजिए, छः क्वेश्चन थे, छः के छः आपने कर दिए। जो क्वेश्चन नंबर हमारा है कौन सा, थर्ड वाला, देखो जरा, व्हाट इज रेक्टिफायर. तो रेक्टिफायर क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। ये दो प्रकार के होते हैं, name different kind of rectifier, half wave rectifier, full wave rectifier लिख देना। इसके बाद आपसे पूछेंगे कि भैया पीएन जंक्शन डायोड को लगाओ किसमें, हाफ वेव में और फुल वेव में। आपसे अगर हाफ वेव पूछे तो हाफ वेव का लिख देना, फुल वेव का पूछे तो फुल वेव का लिख देना, दोनों पूछे तो दोनों लिख देना। हाफ वेव में क्या होगा, कितने डायोड बनेंगे, एक डायोड बनेगा, और यहाँ पे नुकसान क्या होगा, एनर्जी का नुकसान होगा। फुल वेव में क्या होगा, यहाँ पे दो डायोड बनेंगे, और इसका फायदा क्या है, फायदा ये है कि यहाँ पे एनर्जी का नुकसान नहीं होगा, लेकिन खर्चा ज्यादा लगेगा बस। यहाँ पे किसी को ऐसा है जो समझ में बिल्कुल नहीं आया, ये सबको आ गया समझ में?
सर फुल वेव वाला एक बार फिर समझा दीजिए।
सर अच्छे से समझ में नहीं आया रेक्टिफायर वाला।
सर जि- जिसमें अ, अब जो पीएन जंक्शन अप्लाई हो रहा है आप भी फुल वेव में ये समझ में नहीं आया बस।
अच्छे से समझ में नहीं आया? चलो समझाते हैं एक बार और आपको।
सर
हाँ बोलते जाओ, बोलो क्या हो गया।
सर रेक्टिफायर और रेक्टिफिकेशन एक ही चीज होती है।
Rectifier is a device, rectification is a process, ठीक है, रेक्टिफिकेशन इज अ प्रोसेस।
तो सर जैसे रेक्टिफिकेशन पूछ ले तो?
रेक्टिफिकेशन पूछ ले तो भी बात वही है कि भैया रेक्टिफिकेशन में हमारे पास रेक्टिफायर होना जरूरी है, उसके बाद ये रेक्टिफिकेशन में जो रेक्टिफायर होता है वो एसी से डीसी में कन्वर्ट करता है, बस ये होता है, वो प्रोसेस है, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल आपको देते हैं अच्छा सा, अ, अ, नहीं यार ये तो एग्जांपल नहीं आ रहा है हमारे दिमाग में अभी, लेकिन आपने देखा होगा यार एक कुछ चीज़ होती है और कुछ चीज़ की एक प्रोसेस होती है, दोनों अलग अलग होती है। जैसे कि क्या है, हम्म, नेशनल, नेशनल मतलब होता है कुछ भी राष्ट्रीय चीज़, नेशनल सॉन्ग, नेशनल बर्ड। लेकिन नेशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है? नेशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है? नेशनलाइजेशन का मतलब होता है किसी जो चीज़ नेशनल नहीं है उसको नेशनल बना देना। तो ये एक प्रोसेस है, ऐसा होता है एक प्रोसेस और उसमें अंतर। बाकी दोनों के दोनों सेम ही है एक तरीके से अगर यहाँ पे देखो क्वेश्चन में तो, क्योंकि रेक्टिफायर का मतलब होता है एक डिवाइस है, रेक्टिफिकेशन पूरी की पूरी प्रोसेस है।
Okay sir.
चलो तो एक काम करते हैं, आप लोग सभी एक इसको देख लो दो मिनट के लिए, बाकी हाँ करते हैं एक्सप्लेन एक बार और।
सर फुल वेव फिर से एक्सप्लेन कर दो।
उससे पहले जरा इसको देख लो अच्छे से, निहार लो इसको, कहाँ गया हमारा हाफ वेव रेक्टिफायर। उसके बाद हम आपको समझाते हैं। उससे पहले यार हमारा शायद मोबाइल डिस्चार्ज हो रहा है तो इसको चार्ज लगा देते हैं, तब तक आप इसको देखो जरा, पढ़ो इसको। ओके तो देखो आ, क्या क्वेश्चन थे आपके, क्या क्या पूछ रहे थे आप लोग, एक बार वो बता दीजिए, समझाते हैं फिर कहाँ पे आपको डाउट्स आ रहे हैं।
सर आप भी समझा दो एक बार।
सर full wave rectifier.
हाफ वेव समझाएं। देखो आप लोग जब लिखोगे ना तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन अभी आप लोग ऐसा लग रहा होगा कि समझ में तो आ रहा है लगभग लगभग, लेकिन फिर भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। तो कॉन्फिडेंस की जो चीज़ है वो आपको लिखने पे आएगी, लेकिन हमारा काम है समझाने का, एक बार और समझाएंगे आपको। Half wave rectifier transforms AC voltage to DC voltage, यहां तक तो कोई भी दिक्कत नहीं कि हाफ वेव भी वही काम करता है भैया, एसी से डीसी करता है। दूसरा पॉइंट आता है हमारे पास, हाफ वेव रेक्टिफायर में एक डायोड यूज होता है। कितने डायोड यूज होते हैं? एक डायोड यूज होता है। अब क्या हुआ, एक डायोड यूज होता है तो half wave rectifier is defined as a type of rectifier that allows only one half cycle of AC voltage waveform to pass while blocking the other half cycle. तो हाफ वेव रेक्टिफायर किसको अलाउ करता है? ओनली वन साइकिल को, and other cycle it will block. आप लोग अपनी इंग्लिश में लिखना, अपनी इंग्लिश में लिखना, ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ पे जो लिखी हुई इंग्लिश वही आपको लिख के आनी है, अपनी नॉर्मल इंग्लिश आप लोग लिख सकते हो कि भैया जो हमारा हाफ वेव रेक्टिफायर है it allows only the one cycle of the circuit, और you can say current, AC current, and it will block the other cycle of the AC current. Okay, so there will be a energy loss, you will see there will be a energy loss. Okay, इस तरीके से आप लोग लिख देना। अब आप लोगों को एक बार कॉन्सेप्ट समझा देते हैं, वर्किंग समझा देते हैं क्या हुआ।
सर
हाँ बोलो।
ट्रांसफार्मर में वो एसी से डीसी में कन्वर्ट करता है जो ट्रांसफार्मर डीपी रहता है।
ट्रांसफार्मर एसी थ्रू एसी करता है, एसी से एसी में ही करता है, एसी से एसी में ही करता है। उसका काम ये होता है कि आ, इधर का करंट इधर लेता है, यहाँ से लेता है, यहाँ पे लेता है। मतलब होता क्या है कि हमारे पास करंट आ रहा है भैया हाई वोल्टेज में, अब हमारे घर में इतना करंट आ गया तो क्या होगा, सब लाइट वाइट सब साठ हो जाएंगे। तो एसी क्या करता है, वोल्टेज को इंक्रीज और डिक्रीज करता है। आया समझ में?
सर सर यहाँ पे ये वाला दिया है डायोड लोड, ये वाला ट्रांसफार्मर।
डायोड, क्या डायोड? ट्रांसफार्मर में डायोड?
यस सर सर ये हाफ वेव रेक्टिफायर भी ये ट्रांसफार्मर ही है ना सर?
हाँ तो ट्रांसफार्मर है तो सही, ये जो ट्रांसफार्मर है, ये ट्रांस देखो ट्रांसफार्मर तो लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, यही तो होता है हमारे, इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं यार। देखो ये लगा ट्रांसफार्मर, इसमें ये लगा ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर ने क्या किया, यहां से एसी करंट आया, इसको यहाँ पे एसी में ले लिया, लेकिन मेन काम किसने किया, इसने किया मेन काम। तो यहां तक तो हमारे पास एसी था, यहां तक तो हमारे पास एसी ही आया, लेकिन यहां से डीसी में कन्वर्ट किया, इसने किया डीसी में कन्वर्ट। आया समझ में?
Yes sir.
हम्म तो यहाँ तो ट्रांसफॉर्म, ये, ये तो पूरा सेटअप किसका है, ट्रांसफार्मर का सेटअप। तो ट्रांसफार्मर तो लगाना पड़ेगा, बिना ट्रांसफार्मर के यहाँ से यहाँ पर कैसे लाएंगे करंट को? आया बात समझ में? अगर इतना आसान होता तो इसको लगाने की जरूरत क्या थी?
आ गया सर समझ।
हम्म प्लस और ये माइनस, तो प्लस में तो जा, जाने देगा इसको, भैया जाओ निकलो यहाँ से, ठीक है। देखो करंट क्या होता है ना, पूरा साइकिल घूमता है तब जाके एक, एक कंप्लीट होता है, ऐसा नहीं कि बस इतने से में हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे नेगेटिव बना, यहाँ पे पॉजिटिव बना, तो होता क्या है, ये यहाँ से चला तो इसको मना कर देगा भैया नहीं आप नहीं जा सकते क्योंकि आप नेगेटिव हो, ठीक है। ये भेदभाव कर रहा है यहाँ पे, देख रहे हो आप लोग सभी, भेदभाव कर रहा है यहाँ पे, भेदभाव। अभी पॉजिटिव देखो, आप सोच रहे होंगे यार ये यहाँ से चला जाएगा, इसमें क्या है, लेकिन साइकिल कंप्लीट थोड़ी ना होगी, ये वापस भगा देगा इसको, तो वापस से जीरो कर देगा ये। आ रहा है समझ में? कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना बस ये है यार। इसमें बताओ और क्या दिक्कत आ रही है। ये बना के आना, यहाँ पे एसी बनाना, यहाँ डीसी बनाना, ये बीच में ये बना के आना।
सर फुल वेव वाला एक बार फिर से बता दो।
हम्म फुल वेव देख लो, फुल वेव बहुत शानदार है। फुल वेव ये है, यहाँ पे पॉजिटिव, सॉरी बना देते हैं यार, बना के दिखाते हैं। यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव, तो पॉजिटिव जो होगा वो चला यहाँ से, वो क्या बोलेगा कि हम पॉजिटिव हैं, क्या हम जा सकते हैं? ये बोले कि जी हाँ आप जा सकते हो, क्योंकि हमें पी और हमें एन, और पी पी को अलाउ करेगा तो ये जाएगा कि जाओ भैया जाओ, जी लो अपनी ज़िंदगी। तो इस तरीके से एक साइकिल कंप्लीट हो गई। अब भैया किसकी बारी आई? नेगेटिव की। अरे यार भैया यार आप तो उनको जाने देते हो, हमको नहीं जाने देते हो। तो ये क्या बोलेगा कि नहीं भैया हम तो ऐसे ही रहेंगे, आपको आना हो तो आओ, नहीं आना हो तो नहीं आओ, और हम तो आपको नहीं आने देंगे, आपने हमारे व्यवहार बिगाड़ लिए, अब आपने व्यवहार बिगाड़ लिए तो आपको नहीं आने देंगे। तो ये भगा देगा, ये वापस चला जाएगा, ठीक है। ये सोचेगा कि चलो इसके पास अब क्या होगा, ये नेगेटिव था इसको भगा दिया, लेकिन आपने ध्यान दिया यहाँ पे पॉजिटिव बन रहा है। ये क्या बोलेगा कि अरे नेगेटिव क्या हुआ तेरे को, तू निराश क्यों हो रहा है? वो बोल रहा है इनने भगा दिया मेरे को। तो बोला अरे मैं हूँ तो सही, मैं चले जाऊंगा यहाँ से, हम साइकिल कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो ये चला गया, इसने बोला कि मैं जा सकता हूँ, ये बोला कि हाँ तुम तो जा सकते हो, ये चला गया, ठीक है। इसको पता ही नहीं होने देंगे कि भैया ये तो दोस्त दोस्त है, आई बात समझ में, ऐसा हो रहा है। तो ये होगा, पॉजिटिव यहाँ से निकल जाएगा, तो आपकी साइकिल पूरी की पूरी रहेगी, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो ये आपको पूरी मिलेगी, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, सॉरी ये पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, नेगेटिव को भी इसने किस में कन्वर्ट कर दिया, पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दिया। बस यही चीजें हैं। कॉन्सेप्ट हुआ क्लियर कुछ?
Yes sir.
Yes sir.
हम्म, तो बस ये चीज़ है। बाकी थ्योरी में क्या लिखोगे भैया? थ्योरी में ये लिखना और क्या, रेक्टिफायर नेगेटिव, क्या लिखा है यहाँ पे, full wave rectifier rectify rectifies the negative component of the input voltage to positive voltage and then convert it into R DC pulse utilizing R diode bridge configuration. ये तो वर्किंग लिख दी इसकी हमने, ये आप लोग ऊपर देखो, ये है पूरा अच्छे से सेटअप। अब full wave rectifier is defined as the rectifier that convert the complete cycle of alternating current into a pulse, pulsating DC. Unlike half wave rectifier that utilize only half wave of the input AC cycle, full wave rectifier utilize the full cycle. ठीक है, पढ़ लेना यार ये थ्योरी, अब कितनी बार पढ़ाएं आपको, या तो है नहीं कि ज़्यादा पढ़ाएंगे तो कुछ अलग चेंज हो जाएगा, वही चीज़ें लिखी हुई है बार बार। हम सोच रहे हैं कि टाइम को वेस्ट ना करें, कुछ और पढ़ लेते हैं इसमें, टाइम है हमारे पास अभी भी, दो तीन क्वेश्चन और करवा देंगे। तो ये जो चैप्टर है भैया खत्म हो गया, अब नहीं है इसमें कुछ भी। ये जो लॉजिक गेट थे वो तो रिड्यूस हो गए हैं, तो कोई मतलब नहीं है इनको करने से, ये रिड्यूस हो चुके हैं। तो अब आप लोग देख लो सारे के सारे जितने भी इंपॉर्टेंट थे सब तो कर लिए हमने, बचा क्या चैप्टर में? चैप्टर ही खा गया आपने और आप बोल रहे हो कि और दे दो हमको, ऐसा थोड़ी ना है, चैप्टर ही खत्म हो गया। साइंटिस्ट ने इसके ऊपर अब आगे रिसर्च करेंगे तो जो आपके बेटे बेटी होंगे वो पढ़ेंगे आगे के टॉपिक्स यहाँ पे, अभी तो खत्म है, पूरा चैप्टर ही खत्म कर दिया आपने, आप बोल रहे हो कि और पढ़ा दो हमें इसमें, तो क्या पढ़ा है, पूरा सिलेबस हो गया खत्म, मतलब इस चैप्टर का जो सिलेबस था वो खत्म हो गया। तो इससे अच्छा है कि हम दूसरा चैप्टर पढ़ लेते हैं। दूसरा चैप्टर कौन सा पढ़ें?
सर पी और N type semiconductor energy band के टर्म्स में नहीं पढ़ाओगे?
नहीं, ये ऐसा पूछा नहीं जाता है, वो क्वेश्चन जो आप बोल रहे हो ना उस तरीके से पूछा नहीं जाता है। पी एंड एन आपसे डिफरेंस पूछेंगे, define P N, P N type semiconductor, explain P N junction diode, उसमें कनेक्ट करने के लिए आपसे बोलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो छह क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से अभी तक जितने भी बने हुए हैं एमपी बोर्ड में, वो सारे के सारे ये है। आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो होता क्या है एमपी बोर्ड में दो क्वेश्चन आते हैं ना, एक की ओर में एक क्वेश्चन आता है, मतलब समझ रहे हो, एक ही क्वेश्चन रहेगा उसमें दो रहेंगे, तो आपको तो कोई सा एक करना है, लेकिन हमने तो पूरे करवा दिया आपको। तो ये चैप्टर तो बिल्कुल आपको छोड़ के आना ही नहीं है, करना ही करना है आप।
सर इन्हीं क्वेश्चंस में से आता है।
हाँ, इन्हीं में से तो आता है, यही तो है सारे क्वेश्चंस जो देता है एमपी बोर्ड। एमपी बोर्ड जो है ना वो एक काम बहुत अच्छा करता है कि बड़े क्वेश्चंस में वो ज़्यादा फेरबदल नहीं करता है, बहुत मुश्किल से करता है, करता है तो बाकी छोटे छोटे क्वेश्चंस में फंसाता है बच्चों को, दो दो नंबर के जो क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पे फंसाता है, ऑब्जेक्टिव में फंसाता है। चलो तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं यार, क्योंकि हमारे पास समय बहुत अनमोल है।
आ, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस खत्म कर लिया हमने। इसके बाद एटम एंड न्यूक्लियाई तो बाद में करेंगे, यहाँ से दो नंबर के आता है हमेशा। ऑप्टिक्स देख लेते हैं। ऑप्टिक्स में से हम लोग स्मार्ट वर्क करेंगे, एक क्वेश्चन आएगा चार नंबर का, और हम लोग दो नंबर के क्वेश्चंस भी साथ साथ थोड़े बहुत देख लेंगे तो हो जाएगा। ऑप्टिक्स में कुछ कुछ टॉपिक आपको करवा देंगे। देखो रेक्टिफायर को हमने शॉर्ट में लिखा हुआ है यहाँ पे, ये देख लेना। रेक्टिफायर डिवाइस अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट कर देता है। ये हाफ वेव किस तरीके से बनेगा, फुल वेव फुल वेव इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ऐसे शॉर्ट नोट्स बनाते चलना आपने, ताकि जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उससे आपको याद आ जाए कि हाँ इस तरीके से हमको थ्योरी लिखनी है, ठीक है। फिर अपने हिसाब से मन से बढ़िया बढ़िया लिख देना।
भैया ये शॉर्ट नोट्स आप अभी डाल दोगे ना ग्रुप पे?
हाँ जैसे ही क्लास फिनिश होगी उसके बाद यही काम करेंगे। बट आप लोग भी शॉर्ट नोट्स बनाना है अपने, ऐसा नहीं है कि बस इसमें देखते रहो।
भैया
शॉर्ट नोट्स बहुत अच्छी चीज़ है जो कि आपकी कॉपी में लिखा होना चाहिए और टाइम नहीं लगता इसमें। चलो
ओके भैया बना दो।
भैया शॉर्ट नोट्स में फुल नोट्स रहेंगे या फिर हमको टॉपिक देखने पड़ेंगे?
क्या बोला आपने?
मतलब जो हेडलाइन रहेगी जैसे सेमीकंडक्टर है तो वो पूरा टॉपिक दिया रहेगा या फिर रिड्यूस रहेगा उतना ही जितना पढ़ाया है?
ये शॉर्ट नोट्स तो ऐसे ही रहेंगे जो आप लोग देख रहे हो ना, यही पीडीएफ देंगे आप, ये वाली। इसमें तो सिर्फ शॉर्ट नोट्स का मतलब यहाँ पे ये होता है कि इसमें वो वो चीज़ें हमने लिखी है जो कि उससे आपको दिमाग में आ जाएगा आइडिया कि हाँ हम, जैसा होता है ना हम बचपन में करते थे कि मैम थोड़ा सा बता दो फिर हम पूरा बोल देंगे, तो वो चीज़ है ये। आई समझ में कि जैसे law of conservation, Lenz law, इसमें लॉ ऑफ कंजर्वेशन बता दिया तो आप लोग अब लिख सकते हो इसमें। आ, यहाँ पे बता दिया कि कैसे अपोज करता है, वो यहाँ पर है। डायग्राम थोड़ा सा बता दिया तो आप लोग समझ गए कि हाँ अब तो हम लिख देंगे। तो ये चीज़ें हैं। जैसे यहाँ पर रेक्टिफायर है, इतना सा बता दिया आपको तो इतने में सारा चीज़ याद आ जाएगी आपको। ये चीज़ें होती है शॉर्ट नोट्स की। बाकी हाँ
हेलो सर। सर ये जो शॉर्ट नोट्स में गेट्स दिख रही है तो हट गए इस बार सिलेबस?
हाँ ये हट गए हैं, वही तो बोला आपसे हमने कि ये जो है ना ये लास्ट ईयर की जो पीडीएफ है हमारे पास वो है, ठीक है। ये जो पीडीएफ है इसमें ये जो है ना लास्ट ईयर था, इसलिए इसको हटाना है हमें, तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा हमें करने में, इसमें जो रिड्यूस हो चुका है उसको हटा देंगे। बाकी देखो इसीलिए बोल रहे हैं कि जो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो अभी आप लोग पूरे मत करना, जो हम, हमने पढ़ा है ना उनको लिख लेना बस आप, ओके, पूरे मत लिखने बैठ जाना।
Sir last year sir last year मेरे छोटे भाई ने पढ़ा था आपके इसी क्लासेस से।
अरे वाह यार, क्या नाम था उनका?
पास हो गया था विनय।
<laughs> ठीक है, तो अच्छी बात है, उनके पास भी नोट्स होंगे, उनसे पूछना कि बनवाए थे सर ने नोट्स बनाए कि नहीं बनाए, ठीक है। चलो तो हम लोग कहाँ पर थे, हम लोग वेव ऑप्टिक्स देख रहे थे। यहाँ से तीन नंबर का एक क्वेश्चन बनता है। सबसे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि दस सालों में लगभग पांच बार आ चुका है, वो करवाते हैं आपको सबसे पहले, ये इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में डिफरेंस, ठीक है, इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में डिफरेंस। देखो पांच पॉइंट है, आपको एटलीस्ट तीन तो याद करने ही करने हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग पूरा डीप में नहीं जाएंगे। यहाँ से तीन क्वेश्चन बन जाएंगे आपके। एक तो इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में डिफरेंस लिखो, अगर आपसे कोई पूछ ले कि बताओ इंटरफेरेंस क्या होता है तब भी आप बता दोगे, डिफ्रेक्शन क्या होता है तब भी बता दोगे।
चलो कॉन्सेप्ट से समझें इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में डिफरेंस। देखो एक काम करते हैं, सबसे पहले आपको इंटरफेरेंस बताते हैं। इंटरफेरेंस का मतलब होता है सुपरपोजिशन ऑफ टू वेव्स। हम लोग वेव ऑप्टिक्स पढ़ रहे हैं, ध्यान रखना, वहां से निकल जाओ सेमीकंडक्टर से, उसको तो आपने खा गए। अब बात करते हैं वेव ऑप्टिक्स की। देखो दो वेव्स आई, एक तो ये चली, काम करते हैं इससे नहीं बनाते हैं ताकि नोट्स हमारे अच्छे रहेंगे, इससे बना लेते हैं यहाँ से। देखिए दो वेव्स आएगी हमारी, एक आएगी ये इस तरीके से एक वेव आई, एक वेव आई ये वाली, ये वेव आई। तो इंटरफेरेंस का मतलब होता है कि दो इंटरफेयर कर जाएंगी, क्या कर जाएंगी, इंटरफेयर। तो इससे क्या बनेगा, सुपर पोजिशन होगा। सुपर पोजिशन का मतलब होता है दोनों जुड़ जाएगी। तो इस बार जो वेव बनेगी वो बड़ी वाली बनेगी, इसको बोलते हैं इंटरफेरेंस। तो दो वेव्स होना जरूरी है और दोनों वेव्स कैसी होनी चाहिए, दोनों आ, जो वेव्स हैं वो इस तरीके से आनी चाहिए और एक पॉइंट के ऊपर मीट करनी चाहिए, इंटरफेयर करनी चाहिए। तो यहाँ पे होता है सुपर पोजिशन। सुपर पोजिशन का मतलब समझते हो, जुड़ जाना एक तरीके से, और इस तरीके से रिजल्टेंट वेव हमारे पास बनेगी। तो आपसे वही पूछ ले बताओ इंटरफेरेंस क्या होता है, तो यहाँ पे क्या होता है, superposition of two waves. Diagram बना देना अगर आ जाए इंटरफेरेंस में तो। ओके, इसका नाम दे देना वाई वन, इसका दे देना वाई टू, और फिर फॉर्मूला लिख देना कि Y one plus Y two equals to resultant, इस तरीके से बना देना। इसके बाद डिफ्रेक्शन की बात करते हैं। डिफ्रेक्शन क्या होता है भैया? डिफ्रेक्शन का मतलब होता है, ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसको आपको वीडियो से समझाते हैं क्योंकि इसको वीडियो देखने से ज़्यादा समझ में आएगा। वेव ऑप्टिक्स, अच्छा वेव ऑप्टिक्स का तो हमारे पास पावर पॉइंट होगा शायद, पावर पॉइंट में ओपन कर लेते हैं। देखिए डिफ्रेक्शन क्या होता है उसको समझाते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया फिर तो बहुत आसान है, सब पॉइंट आप लोग लिख दोगे। डिफ्रेक्शन देख रहे हैं हम लोग, इंटरफेरेंस नहीं डिफ्रेक्शन। देखो ये लाइट चली, अब यहाँ पे चाहिए शार्प एजेस, शार्प एजेस से ये लाइट हमारी टूट गई इस तरीके से, देख रहे हो आप लोग सभी, ये लाइट जा रही, दिख रहा है आप सभी को क्या? आप सभी को दिख रहा है?
Yes sir, yes.
हाँ तो देखते जाओ, ये देखो लाइट पड़ी एक जगह पर, अब यहां पर जब लाइट पड़ेगी तो लाइट कुछ इस तरीके से टूटेगी, white black white black white black white black. ये होता है डिफ्रेक्शन, इसको बोलते हैं डिफ्रेक्शन। देख लो एक बार और अच्छे से, ये देखो आप लोग यहां से याद रखना, यहां पर white black white black white black, इनको बोलते हैं फ्रिंजेस, इनको बोलते हैं फ्रिंजेस, ठीक है। ये पैटर्न जो दिख रहे हैं इनको बोलते हैं फ्रिंजेस, इस तरीके से बनती है। तो बस यही चीजें हैं आपके लिए समझने के लिए। अब देखो यहाँ पे वापस आ जाओ यहाँ पे। तो bending of waves around the edges, bending of waves around the edges, यहाँ पे आप शार्प एजेस भी लिख सकते हो, शार्प एजेस। तो जो शार्प एज होती है उससे हमारी जो वेव होती है वो बेंड हो जाती है। तो डिफ्रेक्शन क्या होता है? बेंडिंग। बेंडिंग समझते हो क्या होता है? मुड़ना, हमारी जो वेव्स है वो मुड़ जाएगी, ठीक है। तो ये होता है डिफ्रेक्शन के केस में, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अगला point, superposition of wave from two coherent sources. ये पॉइंट बहुत शानदार पॉइंट है। यहां से आपका एक क्वेश्चन और तैयार हो जाएगा कोहेरेंट सोर्सेस का। देखिए सुनना ध्यान से, हमारे पास इसमें क्या होता है, याद है सभी को, दो वेव्स आती है इस तरीके से, एक वेव आएगी इस तरीके से, मतलब दोनों का दोनों जो रहेगी वो दोनों सेम रहेगी। जैसे हमने यहाँ पर सेम नहीं बनाई है, लेकिन दोनों के दोनों का जो एंगल रहेगा वो सेम रहेगा, ठीक है, दोनों का फेज डिफरेंस सेम रहेगा, ठीक है। तो ये चीजें होती है, दोनों के दोनों सेम ही होती, तभी जाके होता है इंटरफेरेंस। ऐसा नहीं है कि ये वेव कुछ अलग ये वेव अलग, ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे दोनों की दोनों सेम होनी चाहिए। आपको दिखाते हैं डायग्राम में, तब आपको और समझ में आएगा। तो यहाँ पे क्या चाहिए, कोहेरेंट सोर्सेज होना चाहिए, मतलब ये जो है और ये जो है, ये दोनों रेस एक ही सोर्स से निकलनी चाहिए। अब आप लोग बोलेंगे ऐसा कैसे संभव है भैया कि ये सो, ये सोर्स और ये सोर्स दोनों एक ही सोर्स से निकलनी चाहिए। मान लो आपके पास एक स्लिट है, मतलब एक आपके पास क्या है, आ, एक आप मान लो कि एक रेक्टेंगल की, आ, या फिर आप लोग समझ लो एक आपके पास एक रेक्टेंगल की शीट है, बहुत पतली सी शीट है, आपने उसमें दो होल कर दिए, एक होल यहाँ पे कर दिया छोटा सा, एक होल आपने यहाँ पे कर दिया छोटा सा। अब क्या होगा, यहाँ पे आपने लगाई बैटरी, अपनी जो टॉर्च होती है ना, टॉर्च, टॉर्च चलाई आपने, तो टॉर्च यहाँ से जाएगी और एक यहाँ से जाएगी, ठीक है, इस तरीके से जाएगी। लेकिन आप क्या बोल रहे हो, आप लोग ये बोल रहे हो कि ये जो टॉर्च यहाँ से जाएगी तो हमारी लाइट तो कुछ इस तरीके से जाएगी, फिर मिलेगी कैसे? मिलेगी, क्योंकि हमारी जो वेव होती है ना, वेव ऐसे चलती है, ऐसे ही ये बढ़ती जाती है, तो और यहाँ से ये बढ़ती जाती है इस तरीके से। तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे इंटरफेरेंस, ये देख लो यहाँ पे इंटरफेरेंस, तो यहाँ पे इंटरफेरेंस देखने को मिलेगा। आप लोग समझो ये सोर्स था, ये सोर्स था, ये हमको लगा कि ये अलग-अलग सोर्स से आ रही है, लेकिन जब पीछे देखा तो पता चला कि भैया पीछे सोर्स एक ही है। तो आ रहा है समझ में? तो इनको बोलते हैं कोहेरेंट सोर्सेज, इनको बोलते हैं कोहेरेंट सोर्सेज। तो जो लाइट है वो एक ही सोर्स से आनी चाहिए, आ रहा है समझ में, जिनका फेज डिफरेंस सब कुछ सेम हो। अभी आपको समझाते हैं कोहेरेंट सोर्सेज, लेकिन आप लोग कॉन्सेप्ट समझो एक बार कि यहाँ पर दो होल हैं, दो होल से पीछे से एक ही सोर्स लगा हुआ है, लेकिन हमें क्या लग रहा है कि दो अलग-अलग सोर्सेज हैं और दोनों सोर्सेज कैसे हैं, दोनों के दोनों एक जैसे हैं, ठीक है, ये रियलिटी होती है। तो यहाँ पे हमें कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए। यहाँ पे आप लोग इसको ना लिखना चाहो तो लिख देना डायरेक्ट कि यहाँ पे कोहेरेंट सोर्सेज की जरूरत नहीं होती है। आया समझ में? ऐसा स्मार्ट वर्क कर लेना। Superposition of wave emitted various point of the same wave front, तो इसको हटा के आप लोग डायरेक्ट क्या लिख देना, इसको हटा के बोल देना कि यहाँ पे कोहेरेंट सोर्सेज नहीं चाहिए। यहाँ पे जो फ्रिंजेस बनेगी, ब्लैक एंड व्हाइट जो फ्रिंजेस आप लोग देख रहे थे, black white black white black, यहाँ पे सभी इक्वल साइज की बनेगी, यहाँ पे इक्वल नहीं होती है, यहाँ पे इक्वल नहीं होती है, यहाँ पे क्या होती है, कुछ ज़्यादा कुछ कम, कुछ ज़्यादा कुछ कम, ऐसे होती है, यहाँ पर सभी इक्वल होती है। आया समझ में? तो तीन पॉइंट्स आपके ये रहे। उसके बाद आगे देखो, यहाँ पर ज़्यादा नंबर ऑफ फ्रिंजेस बनती है, पट्टियाँ जो होती है ना, पट्टियाँ जो हमने आपको दिखाई थी, वो जो पट्टियाँ हैं वो यहाँ पे ज़्यादा बनती है, यहाँ पे कम पट्टियाँ बनती है। Intensity of all bright fringes are almost same. अब जो ब्राइट मतलब जो व्हाइट कलर की जो पट्टियाँ थी, फ्रिंजेस थी, वो कैसी थी, उनकी इंटेंसिटी सबकी बराबर थी, ऐसा नहीं है किसी की ज़्यादा किसी की कम, क्योंकि सब तो इक्वल थी। लेकिन यहाँ पे जो इंटेंसिटी थी वो गिर गई, वो क्या हो जाती है, गिर जाती है, मतलब अनइक्वल होती है, अनइक्वल होती है। आप लोग बोल सकते हो intensity fall rapidly from higher order to lower lower order. तो होता क्या है, यहाँ पर इंटेंसिटी गिर जाती है, ये चीज़ है यहाँ पे। अब एक बार और समझो सारे के सारे पॉइंट्स एक साथ, पाँच पॉइंट है, इससे आपके तीन से चार क्वेश्चन बन जाएँगे यहीं से। इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में डिफरेंस में आप लोग सबसे पहले बताओगे कि यहाँ पे होता है सुपरपोजिशन दो वेव्स का। अच्छा, आपको दिखा देते हैं यार एक बार कि कैसे होता है इंटरफेरेंस, तो आप लोगों को और समझ में आएगा अच्छे से। ये देखो, यहाँ पे आप लोग डायग्राम देख पा रहे होंगे, इमेज एक तरीके से ही है। देखो सोर्स एक ही है, लेकिन हमें क्या लगा दो सोर्स से निकल रहे हैं, तो ये होता है दो आपको कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए, इनको बोलते हैं कोहेरेंट सोर्सेज। आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे कि बताओ कोहेरेंट सोर्सेज क्या होते हैं, तो आप लोग क्या बोलोगे, भैया कोहेरेंट सोर्सेज ये होते हैं जिनमें कोहेरेंट सोर्सेज कहाँ लिखा है हमने, यहाँ पे लिखा है, the source of light which emit continuous light wave of same wavelength, same same wavelength, उसके बाद हमारे पास आएगा frequency, same frequency and same phase. यहाँ पे दो बार हमने एक चीज लिख दी है, लेकिन एक आप काट लेना कि यहाँ पे सेम वेवलेंथ नहीं आएगी, यहाँ पे दो बार लिख दी है। तो सेम वेवलेंथ चाहिए, सेम फ्रिक्वेंसी चाहिए और सेम फेज डिफरेंस चाहिए। मतलब क्या हुआ, डरने वाली बात नहीं है, बहुत सिंपल है। सबसे पहले तो ये समझ लो कि कोहेरेंट सोर्सेज उनको बोलते हैं जिनकी जिनकी वेवलेंथ, वेव की लेंथ, वेवलेंथ, वेवलेंथ क्या हो, बराबर हो। उसके बाद वेवलेंथ के बाद फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी बराबर हो। उसके बाद फेज डिफरेंस, फेज डिफरेंस कैसा हो, फेज मतलब कितना एंगल बन रहा है, एंगल भी सेम हो। तो डब्ल्यू एफ पी, ये है ट्रिक याद करने की कि जब ये तीनों सेम होती है उसको बोलते हैं कोहेरेंट सोर्सेज ऑफ लाइट। तब जाके दोनों सोर्सेज को कैसे बोल सकते हैं हम लोग, सेम बोल सकते हैं। आया समझ में? फिर से सुन लो, आपको वेवलेंथ, फ्रिक्वेंसी और फेज डिफरेंस तीनों जब सेम हो जाएँगे, तीनों के तीनों जब सेम हो जाएँगे, तभी आप दो पॉइंट को क्या बोल सकते हो, कोहेरेंट सोर्सेज बोल सकते हो। अगर इसमें से एक भी चीज कम रह गई तो आप नहीं बोल सकते कि भैया दोनों दोनों के दोनों कैसे हैं, कोहेरेंट है, नहीं है। अब आपसे अगर तीन पॉइंट लिखने को कह दें तो लिख दोगे कि पहले पॉइंट में लिखना कि कोहेरेंट सोर्सेज उन सोर्स को बोलते हैं जिसमें वेवलेंथ सेम होती है, कोहेरेंट सोर्सेज उनको बोलते हैं जिनमें फ्रिक्वेंसी सेम होती है, साथ में फेज डिफरेंस सेम होता है। तो तीन पॉइंट आपके तैयार हो गए। आया समझ में? ये होता है। तो शॉर्ट नोट्स में हमने लिखा हुआ है, इसको भी आपको दिखा देते हैं। देखो शॉर्ट में कैसे आपको लेके चलना है इनको, ये देखो सेम डब्ल्यू एफ पी से हमने याद करवाया था पिछले साल भी, डब्ल्यू एफ पी से। Source which emit light wave continuously, coherent sources किनको बोलते हैं? ऐसे सोर्स जो कि लाइट हमेशा निरंतरता के साथ रिलीज करते रहते हैं, इस तरीके से इमिट करते रहते हैं। सेम वेवलेंथ होनी चाहिए, फ्रीक्वेंसी सेम चाहिए और फेज डिफरेंस सेम चाहिए, तभी जाके हम लोग क्या बोल सकते हैं, तभी जाके हम लोग बोल सकते हैं कि भैया दोनों के दोनों कैसे हैं, आ, सेम है या फिर कोहेरेंट है। आई बात समझ में? तो ये आपको शॉर्ट में लेके चलना है। तो देखो अब आपके कितने सारे क्वेश्चन तैयार हुए वो देखते जाओ आप, कितने सारे क्वेश्चन आपने तैयार कर लिए, देखते जाओ। देखना यहाँ से ये दो दो नंबर तीन तीन नंबर के बहुत सारे क्वेश्चन आपके तैयार हो गए। ये तैयार हुआ आपका। What is it possible two different source will be coherent, तो आप लोग इसमें कोहेरेंट सोर्सेज की डेफिनेशन लिख देना कि भैया दो कोहेरेंट सोर्सेज तभी पॉसिबल है जब डब्ल्यू एफ पी सेम हो, ठीक है। ये आपका तैयार हुआ। इसके बाद explain principle of superposition and coherent of coherent source of light, ये तैयार हो गया। इसके बाद write difference between interference and diffraction, ये आपका तैयार हो गया। इसके बाद आपका ये तैयार हो गया what is interference of light, ये क्या होता है ये बता दिया हमने। इसके बाद ये जो लिखा ना यहाँ पे question, write any four necessary condition of interference of light, तो आप लोग इसमें क्या लिखोगे, इसमें भी आप लोग यही चीज लिखना, कोहेरेंट वाली जो तीन कंडीशन बताई थी वो लिख देना, साथ में लिख देना कि यहाँ पे सुपरपोजिशन भी चाहिए साथ में, तो चार कंडीशन बन जाएगी। तो ये आपका तैयार हो गया। इसके बाद what do you understand by diffraction of light, ये लिख देना कि भैया आ, जो शार्प एजेस होती है वहां से लाइट हमारी टूट जाती है और क्या हो जाती है, बेंड हो जाती है, बेंडिंग ऑफ लाइट हो जाता है यहाँ पे। तो कितने सारे क्वेश्चन आपके तैयार हो गए तीन तीन नंबर वाले। सबसे इंपॉर्टेंट ये वाला है, सभी इंपॉर्टेंट है एक तरीके से आ जाते हैं एमपी बोर्ड में, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा जरूरी है वो ये है। ओके, एक बार और सुन लो आप लोग सभी, एक बार और समझा देते हैं, ये देख लो एक बार। सबसे पहले क्या लिखोगे, यहाँ पे सुपरपोजिशन होता है, दो वेव्स आपस में जुड़ जाती है। इसके बाद बेंडिंग ऑफ लाइट यहाँ पे होता है, बेंडिंग ऑफ वेव्स होता है, very sorry, bending of waves around the edges होता है यहाँ पे। यहाँ पे टू कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए, यहाँ पे टू कोहेरेंट नहीं चाहिए। इसमें इक्वल फ्रिंजेस बनती है, यहाँ पे अनइक्वल फ्रिंजेस बनती है। यहाँ पे इंटेंसिटी सबकी सेम होती है, यहाँ पे इंटेंसिटी सबकी सेम नहीं होती है। यहाँ पे ज़्यादा फ्रिंजेस बनती है, यहाँ पे ज़्यादा फ्रिंजेस नहीं बनती, यहाँ पे कम बनती है। आया सबको समझ में? बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो वेव ऑप्टिक्स आपने लगभग चालीस परसेंट खत्म कर दिया वेव ऑप्टिक्स।
Yes sir.
और देखा यह गया है कि इस चैप्टर से तीन नंबर में दो नंबर में आता ही आता है, कंफर्म है क्वेश्चन आएगा। और इंटरफेरेंस सबसे इंपॉर्टेंट है, कोहेरेंट सोर्सेज हो गया आपका दूसरा नंबर का क्वेश्चन। या फिर आपसे ऐसा पूछ सकते हैं कि सुपरपोजिशन क्या होता है, तो बता देना कि भैया दो वेव्स जुड़ जाती है। उसके बाद डिफ्रेक्शन अगर आपसे अकेले में पूछ ले, मतलब एक क्वेश्चन आपसे पूछ ले डिफ्रेक्शन का अलग से, what is diffraction, तो डायग्राम बना के सब कुछ करके बता देना उनको। ठीक है, डायग्राम के लिए आप लोग इस तरीके से बनाना कि यहाँ से शार्प एजेस है, बहुत शार्प एजेस, इसे टकराएगी, टकराने के बाद ऐसी ही फ्रिंजेस बनेगी, कोई ज़्यादा कोई कम, कोई ज़्यादा कोई कम। देखो इसकी ज़्यादा हो गई इंटेंसिटी, इसकी कम हो गई। ठीक है, यहाँ पे अनइक्वल फ्रिंजेस बनती है। ठीक है, तो ये होता है डिफ्रेक्शन का डायग्राम, ये बना देना। डेफिनेशन तो आपको बताई दी है हमने कि बेंडिंग ऑफ वेव होती है यहाँ पे शार्प एजेस के द्वारा, ये होता है यहाँ पे। ओके, सो आपके ये क्वेश्चंस तैयार हुए। अच्छा, एक क्वेश्चन बनता है जो कि हमने आपको करवाया है, वो देख लो किस तरीके से आपसे पूछा जाता है। ये देखो, आ, यहाँ पे ये जो है ना, इस तरीके से हमारे पास सुपरपोजिशन होता है, दो वेव्स चली, दोनों की दोनों आपस में जुड़ गई। ठीक है, ये यहाँ पे देखो छोटा सा हमने डायग्राम बनाया था यहाँ पे, इस तरीके से, इस तरीके से, और ये जुड़ गई। इसको आप लोग पूरा अच्छे से लिख के आना परीक्षा में आ जाए तो, कि मान लो हमारे पास ये वाई वन था, वाई टू था, वाई थ्री था, तो सबको जोड़ के एक रिजल्टेंट बन जाएगा, रिजल्टेंट बन जाएगा। इसके ऊपर ये बार लगा देना, बार का मतलब यहाँ पे ये होता है कि इनकी डायरेक्शन भी है, सिर्फ वैल्यू से काम नहीं होगा, डायरेक्शन भी होती है, किस डायरेक्शन में जाएगी। तो अगर ये दोनों जुड़ेगी तो इस डायरेक्शन में जाएगी, इसलिए हम इसके ऊपर बार लगाते हैं। जो मैथ्स वाले हैं उनको पता होगा, एक चैप्टर भी हमारा मैथ्स में वेक्टर, तो इसको क्या बोलते हैं, वेक्टर सम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वेक्टर सम। कि आपने ये वेक्टर का सम कर दिया है। वेक्टर का मतलब ये होता है जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होता है, वैल्यू भी होती है मतलब, और साथ में डायरेक्शन भी होती है। ठीक है, इसको बोलते हैं वेक्टर। तो ये था यार प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, ऐसा आपसे पूछ सकते हैं। तो सुपरपोजिशन, इंटरफेरेंस, ये चीजें थी, बाकी आप लोग समझ गए इस तरीके से होता है। चलो, तो ये सारी चीजें थी, बाकी और भी इसको हम लोग देखेंगे, अभी तो बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन अभी आज हमने क्लास में क्या पढ़ा, ऐसे स्टूडेंट्स जो कि डायरेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं वीडियो में, वो लोग सुन लीजिए कि आप लोगों ने अभी इस वीडियो में क्या-क्या देखा है, या फिर आप लोग देखने वाले हो, अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो वीडियो फॉर्मेट में, तो हमने इस वीडियो में क्या-क्या करवा दिया है। इस वीडियो में हमने सबसे पहले स्टार्ट किया था एसी, उसके बाद यहाँ से दो क्वेश्चन उठाए थे, ट्रांसफॉर्मर का उठाया था और और हमारा एसी डायनेमो का क्वेश्चन उठाया था, ईएमआई उठाया था जहाँ से हमने लिया था सबसे पहले फराडे के नियम और साथ में लेंस का नियम, ये करवाया यहाँ पे। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस मतलब सेमीकंडक्टर जो है ये पूरा पूरा खत्म करवा दिया हमने। इसके बाद हमने लास्ट में उठाया था ऑप्टिक्स से वेव ऑप्टिक्स, तो वेव ऑप्टिक्स के लगभग तीस परसेंट सिलेबस हमने खत्म कर दिया है वेव ऑप्टिक्स का। यहाँ पर हमने इंटरफेरेंस पढ़ाया है, साथ में डिफ्रेक्शन पढ़ाया है, दोनों में डिफरेंस पढ़ाया है, सुपरपोजिशन पढ़ाया है और साथ में कोहेरेंट सोर्सेस पढ़ाए हैं हमने।
तो इतना कुछ इस क्लास में हमने किया है। सो ये था इस क्लास में। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे के टॉपिक्स पढ़ेंगे, देखेंगे क्या पढ़ना है हमें। लेकिन इस क्लास में तो हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं। ओके, सो कोई डाउट, परेशानी, दिक्कत हो तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं वीडियो में, अगर आप लोग वीडियो फॉर्मेट में देख रहे हैं। इसके अलावा अगर आप लोग हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं, टेलीग्राम ग्रुप में, तब भी आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। ओके, सो ये सब कुछ रहेगा। तो हम लोग वीडियो को अभी ऑफ कर रहे हैं, मतलब ये रिकॉर्डिंग को हम ऑफ कर रहे हैं। बाकी आप लोग अभी क्लास लीव मत करना।
Thank you sir.
ओके।